Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम B.Ed Entrance exam के प्रीवियस ईयर के पेपर के बारे में बात करेंगे जो कि 2000 का है। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर हम जीके के क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे कि 2015 का जो B.Ed Entrance exam का पेपर हुआ था उसमें जीके में कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए थे। फर्स्ट क्वेश्चन है, ऑर्निथोलॉजी विज्ञान के अंदर किसका अध्ययन किया जाता है? शिक्षा शास्त्र का, प्राणी विज्ञान का, पक्षियों का या फिर दंत विज्ञान का? तो फ्रेंड्स, ऑर्निथोलॉजी के अंदर पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। जब भी पक्षियों का अध्ययन की बात आती है तो वहाँ पे जो विज्ञान यूज किया जाता है वो होता है ऑर्निथोलॉजी। नेक्स्ट है, मायोपिया क्या होता है? दूरदृष्टि दोष के लिए, निकट दृष्टि दोष के लिए, कानों के दोष के लिए या फिर एक प्रकार का स्वर है। तो फ्रेंड्स, मायोपिया यूज किया जाता है निकट दृष्टि दोष के लिए, जिसको आईसाइट में प्रॉब्लम होती है, जिसको नियर आईसाइट प्रॉब्लम होती है, उसके लिए मायोपिया यूज किया जाता है वर्ड। नेक्स्ट है, इंडिया हाउस कहाँ स्थित है? इंडिया हाउस कहाँ है? लंदन में, न्यूयॉर्क में, मुंबई में या कैलिफोर्निया में? तो फ्रेंड्स, इंडिया हाउस लंदन में स्थित है, तो इसका आंसर वन करेक्ट है। नेक्स्ट है, जापान की संसद का नाम क्या है? तो फ्रेंड्स, अगर हम जापान की संसद की बात करें तो उसका नाम है डाइट। नेक्स्ट है, भारत में पहली रेलगाड़ी किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में चली थी? Warren Hastings, Lord Hastings, Lord Dalhousie या विलियम बेंटिक? तो फ्रेंड्स, भारत में पहली रेलगाड़ी चली थी जो कि मुंबई थाने से चली थी, वो थी लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में। नेक्स्ट है, सबसे ऊंची पर्वतमाला कौन सी है? एंडीज, एवरेस्ट, हिमालय, आल्प्स या फिर हिमालय? तो फ्रेंड्स, सबसे ऊंची पर्वतमाला है एवरेस्ट जो कि हिमालय है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है किस मुगल बादशाह ने हिंदुओं पर लगने वाले जजिया कर को समाप्त कर दिया था? अकबर ने, हुमायूं ने, शाहजहां ने या फिर जहांगीर ने? तो फ्रेंड्स, जो जजिया कर था वो हिंदुओं पर लगाया जाता था और उसको अकबर ने समाप्त कर दिया था, तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट है, थियोसोफिकल सोसाइटी का जो प्रचार प्रसार है वो भारत में किसने किया था? कर्नल अल्काट ने, एनी बेसेंट ने, राजा राममोहन राय ने या फिर विलियम बेंटिक ने? तो फ्रेंड्स, अगर हम भारत की बात करें कि भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी का प्रचार प्रसार किसने किया था तो वो थी एनी बेसेंट, तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट है, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक यानी सिडबी का मुख्यालय कहाँ है? लखनऊ में है, मुंबई में है, बेंगलुरु में है या फिर नई दिल्ली में है? तो फ्रेंड्स, सिडबी का जो मुख्यालय है वो लखनऊ में है, तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अंतर्राष्ट्रीय महत्व का मुक्त व्यापार बंदरगाह कौन सा है? विशाखापट्टनम, कालीकट, कांडला या फिर गोवा। तो फ्रेंड्स अगर हम अंतर्राष्ट्रीय महत्व की बात करें कि मुक्त व्यापार बंदरगाह कौन सा है तो वो है कांडला, जो कि पहला मुक्त व्यापार बंदरगाह है भारत का। नेक्स्ट है, दूध की शुद्धता की माप किस यंत्र द्वारा की जाती है? लैक्टोमीटर, वेरोमीटर, टैकोमीटर या फिर हाइग्रोमीटर। तो फ्रेंड्स जो दूध होता है उसमें शुद्धता उसकी जांचने के लिए लैक्टोमीटर का यूज किया जाता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, कौन सा ग्रह सबसे चमकदार है? बुध, शुक्र, प्लूटो या फिर मंगल। तो फ्रेंड्स अगर हम किसी चमकदार ग्रह की बात करते हैं तो वो है शुक्र। हमारा यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट है, शुक्र ग्रह सबसे ज्यादा चमकदार होता है। नेक्स्ट है, राज्यसभा का सभापतित्व कौन करता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति या फिर स्पीकर। तो फ्रेंड्स अगर हम राज्यसभा की बात करते हैं तो उसका सभापतित्व होता है उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट है, भारत के विभाजन के लिए 3 जून 1947 की योजना को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स जब भारत का विभाजन किया गया था तो 3 जून 1947 को एक योजना बनाई गई थी। तो हमें बताना है कि उस योजना को क्या कहते हैं। लॉर्ड माउंटेन योजना, कैबिनेट मिशन योजना, बेवेल योजना या फिर क्रिप्स योजना। तो फ्रेंड्स ये योजना बनाई थी लॉर्ड माउंटेन ने, इसलिए इस योजना को लॉर्ड माउंटबेटन योजना भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, विधवा पुनर्विवाह पर किसने जोर दिया था? ईश्वरचंद विद्यासागर ने, दयानंद सरस्वती ने, गोपाल हरि देशमुख ने या फिर महात्मा गांधी ने। तो फ्रेंड्स अगर हम विद्या पुनर्विवाह की बात करते हैं तो इस पे सबसे ज्यादा जोर दिया था ईश्वरचंद विद्यासागर ने। इन्होंने खुद एक विधवा स्त्री से शादी की थी, जिसके बाद इन्होंने इस जो भी कुप्रथा थी इसको हटाया था। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option A Ishwarchand Vidyasagar. Next है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जा सकता है? मैडमस, हैबियस कार्पस, कोवार्टो या सर्टियोरारी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर व्यक्तिगत स्वतंत्रता की बात करते हैं तो उसके लिए जो शब्द यूज किया जाता है वो है हैबियस कार्पस। तो यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है, कैल्शियम किसकी वृद्धि में सहायक है? मांसपेशी, हड्डी, नाड़ी तंत्र या फिर खून। तो फ्रेंड्स कैल्शियम जो हमारा सहायक होता है वो है हड्डी। ये हड्डियों को मजबूत करता है और इसकी कमी से हमारी हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। तो ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है, अरब सागर में गिरने वाली नदी कौन सी है? गोदावरी, कृष्णा, ताप्ती या फिर महानदी। तो फ्रेंड्स अरब सागर में जो नदी गिरती है वो है ताप्ती नदी, और जो सबसे ज्यादा जो जल जिस नदी का गिरता है अरब सागर में वो है सिंधु नदी। नेक्स्ट है, निम्न में से किस उपस्थिति के कारण शरीर के भीतर रक्त नहीं जमता? फाइब्रिन, हीमोग्लोबिन, हेपेरिन या फिर थ्रोम्बोप्लास्टिन। तो फ्रेंड्स अगर शरीर के अंदर हमारा हेपरिन की कमी होगी तो इसके कारण सॉरी हेपरिन की अगर उपस्थिति होगी तो इसके कारण हमारे शरीर के भीतर जो है वो रक्त नहीं जमेगा। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु के बाद दिल्ली का सुल्तान कौन बना? गयासुद्दीन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, मोहम्मद तुगलक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स मोहम्मद मोहम्मद बिन तुगलक की बात करें तो उनका नाम गयासुद्दीन तुगलक भी था और इनकी मृत्यु के बाद दिल्ली का जो सुल्तान बना था वो था फिरोज शाह तुगलक। तो यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन उदारवादी नेता नहीं है? तो फ्रेंड्स हमें बताना है कि कौन उदारवादी नहीं है। तो ऑप्शंस हैं गोपाल कृष्ण गोखले, मदन मोहन मालवीय, दादा भाई नौरोजी या फिर बाल गंगाधर तिलक। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे बात करते हैं कि इनमें से कौन सा हमारा उदारवादी नेता नहीं है तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, जो कि है बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक उदारवादी नेता नहीं है। नेक्स्ट है, भगवान बुद्ध ने अपना उपदेश धर्मचक्र प्रवर्तन कहाँ किया था? वैशाली, बोधगया, लुम्बिनी या सारनाथ? तो फ्रेंड्स अपना जो महात्मा बुद्ध थे उन्होंने अपना जो उपदेश धर्मचक्र प्रवर्तन किया था वो किया था सारनाथ में। तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है, शेरशाह की कब्र कहाँ पर स्थित है? आगरा में, लाहौर में, बदायूं में या फिर सासाराम में? तो फ्रेंड्स शेरशाह की जो कब्र है वो सासाराम में स्थित है। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है, वैदिक युग में ग्राम समूहों को क्या नाम दिया गया था? ग्राम, जन, विस या फिर सभा? तो फ्रेंड्स वैदिक युग में जो ग्राम समूह हुआ करते थे उनको विस नाम दिया गया था। यहाँ तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके शासनकाल के दौरान हेनसांग भारत की यात्रा पर आया था? कनिष्क, हर्षवर्धन, चंद्रगुप्त मौर्य या फिर समुद्रगुप्त? तो फ्रेंड्स हेनसांग भारत आया था यात्रा पर, तो वो आया था हर्षवर्धन के शासनकाल में। तो यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है, 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा स्थापित प्रसिद्ध समाजसेवी संस्था का क्या नाम था? ऑप्शंस हैं तत्व बोधिनी सभा, ब्रह्म सभा, ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन या फिर सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी। तो फ्रेंड्स 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले ने जो समाज सेवी संस्था स्थापित की थी उसका नाम था सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी। तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है, कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? एनी बेसेंट, विजयलक्ष्मी पंडित, सरोजनी नायडू या फिर अरुणा आसफ अली। तो फ्रेंड्स जो कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष बनी थी वो थी सरोजनी नायडू। ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा करेक्ट है।
नेक्स्ट है, एलिसा परीक्षण ज्ञात करने के लिए, क्या ज्ञात करने के लिए होता है? एड्स, कालाजोर, कैंसर या फिर मधुमेह। तो फ्रेंड्स एचआईवी का पता लगाने के लिए एलिसा परीक्षण का यूज किया जाता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है, दिन और रात बनने का क्या कारण है? पृथ्वी का अपनी धुरी पर घूमना, पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना, पृथ्वी की सूर्य से निकटता या फिर पृथ्वी का दूसरे ग्रहों से संबंध। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें दिन और रात बनने के कारण, तो यहाँ पे ऑप्शंस ए और बी दोनों ही करेक्ट हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस में आपको फुल मार्क्स मिलेंगे क्योंकि यहाँ पे ऑप्शंस दोनों ही करेक्ट हैं। पृथ्वी का अपनी धुरी पर घूमना भी यही एक, एक ये भी कारण है, दूसरा ये भी कारण है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। तो आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। लेकिन अगर हम प्रीवियस पेपर की बात करें कि प्रीवियस पेपर में कौन सा इसका राइट आंसर था, तो इसमें जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन बी, पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना। उन्होंने इसको करेक्ट माना था। नेक्स्ट है, रडार यंत्र किस काम में आता है? जहाजों की चाल मापने के लिए, जहाजों का भार मापने के लिए, जहाजों का मार्ग मापने के लिए या फिर जहाजों की गति, स्थिति और दिशा मापने के लिए। तो फ्रेंड्स आपने देखा होगा जहाज पर रडार लगी होती है, तो उस रडार का काम होता है जहाज की गति, स्थिति और दिशा पता लगाना कि वो किस दिशा में जा रहा है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है, संसार का अधिकतम कॉफी उत्पादक देश है? इथोपिया, श्रीलंका, भारत या फिर ब्राजील। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताना है कि भारत का सबसे अधिकतम कॉफी उत्पादक प्रदेश कौन सा है। तो फ्रेंड्स वो है यहाँ पर ब्राजील। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट है। जो सबसे ज्यादा कॉफी उगती है भारत के अंदर वो है हमारा ब्राजील। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ग्रुप ए रक्त वाले व्यक्ति को किस ग्रुप का रक्त दिया जा सकता है? केवल ए ग्रुप, केवल ए बी ग्रुप, केवल ओ ग्रुप या फिर ए तथा ओ ग्रुप। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें ग्रुप ए को रक्त देने की, तो यहाँ पर ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है, क्योंकि जो ब्लड ग्रुप ए है वो भी ए को ब्लड दे सकता है और ओ तो हर किसी को ब्लड दे सकता है, फिर चाहे वो ए हो, बी हो, ए बी हो या फिर ओ हो। नेक्स्ट है, रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? सन 1932 में, सन 1934 में, सन 1935 में या फिर सन 1937 में। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें रिजर्व बैंक की, तो इसकी स्थापना हुई थी फर्स्ट अप्रैल 1935 को। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, घासीराम कोतवाली पुस्तक के लेखक कौन हैं? सुनील गावस्कर, रवि शास्त्री, विजय तेंदुलकर या फिर बिमल मित्र। तो फ्रेंड्स अगर हम घासीराम कोतवाली की बात करें तो इसके जो लेखक हैं वो है विजय तेंदुलकर। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, भारत के आर्थिक विकास की मूल समस्याओं में से निम्न में से कौन सा एक कारक उत्तरदायी नहीं है?
जनसंख्या वृद्धि, निर्धनता एवं असमानता, बेरोजगारी एवं अशिक्षा या फिर मृत्यु दर कम होना। तो बताइए फ्रेंड्स इसका क्या आंसर होगा? ऐसे क्या कारण है जिसकी वजह से यहाँ पर जो भारत की जो आर्थिक विकास की जो मूल समस्या है वो उत्पन्न हुई? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, मृत्यु दर कम होना। ये इसमें से ऐसा कोई भी कारक उत्तरदायी नहीं है क्योंकि जनसंख्या वृद्धि डायरेक्ट इफेक्ट करती है विकास में, निर्धनता असमानता भी इफेक्ट करती है और बेरोजगारी एंड अशिक्षा भी इफेक्ट करती है। क्योंकि अशिक्षा होगी तो लोग आगे इम्प्रूव नहीं हो पाएंगे और ज़्यादा बिजनेस नहीं कर पाएंगे, किसी भी काम को वो उस ढंग से नहीं कर पाएंगे कि उन्हें वहाँ पे प्रॉफिट अर्न हो। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज चौहान की जीवनी और कार्यों पर आधारित पृथ्वीराज रासो की रचना किसने की थी? अमीर खुसरो, मलूकदास, चंदबरदाई या फिर शरफुद्दीन यजदी। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि पृथ्वीराज रासो की रचना जो जो कि पृथ्वीराज चौहान की जीवनी पर बेस्ड है, तो उसकी रचना की थी चंदबरदाई ने। ये बहुत ही फेमस जीवनी है फ्रेंड्स, हर बार इस तरह का क्वेश्चंस एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट है, किस सिख गुरु ने खालसा की स्थापना की थी? गुरु अर्जुन देव, गुरु गोविंद सिंह, गुरु तेग बहादुर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जो सिख गुरु ने खालसा की स्थापना की थी वो थे गुरु गोविंद सिंह जी, उन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, अकबर और हेमू के बीच पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? 1550, 1556, 1559 या फिर 1560 में। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें पानीपत के युद्ध की कि उसका द्वितीय युद्ध कब हुआ था, तो वो हुआ था 1556 में। तो यहाँ पे ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? Doctor Rajendra Prasad, Sachidanand Sinha, Lord Mountbatten या फिर ऋषि राजगोपालचारी। तो फ्रेंड्स स्वतंत्र भारत का जो प्रथम गवर्नर जनरल बने थे वो थे लॉर्ड माउंटबेटन। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, दयानंद के बचपन का क्या नाम था? परिशंकर, मूलशंकर, परमानंद या फिर अम्बुश अंबाशंकर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो दयानंद के बचपन का नाम था वो था मूलशंकर। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? 1757 में, 1764 में, 1576 में या फिर 1761 में। तो फ्रेंड्स प्लासी का जो युद्ध हुआ था वो हुआ था 1757 ईस्वी में। नेक्स्ट है, अष्टप्रधान का क्या अर्थ है? ऑप्शंस हैं, मंत्रियों की एक परिषद जो मराठा शासक के सलाहकार के रूप में कार्य करती थी, या फिर कुछ नेताओं द्वारा बताए गए अष्टमार्ग, एक तरह का कर, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स अगर हम अष्टप्रधान की बात करें तो ये आठ मंत्रियों की एक परिषद थी जो कि मराठा शासक के यहाँ काम किया करती थी और ये उनके सलाहकार के रूप में कार्य करती थी। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट है, दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाली प्रथम और अंतिम मुस्लिम महिला कौन थी? रोशन आरा, जहां आरा, रजिया सुल्तान या फिर चांद बीबी। तो फ्रेंड्स, दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाली जो प्रथम महिला थी और अंतिम महिला भी थी वो थी रजिया सुल्तान। ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, बानवे संशोधन द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है? इक्यावन ए, तिरपन ए, चौवन ए या फिर पचपन ए। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी चौवन ए। नेक्स्ट है, कुरियन पुरस्कार दिया जाता है डेयरी विज्ञान में, कृषि विज्ञान में, चिकित्सीय विज्ञान में या फिर वैज्ञानिक अनुसंधान में। तो पुरस्कार दिया जाता है डेयरी विज्ञान में। ये डॉक्टर कुरियन की याद में दिया जाता है। डॉक्टर कुरियन डेयरी विज्ञान के जनक भी कहे जाते हैं। नेक्स्ट है, राष्ट्रगान जनगण मन की रचना किसने की थी? बंकिम चंद्र चटर्जी ने, रविन्द्रनाथ टैगोर ने, आशुतोष चटर्जी ने या फिर हरिद्रनाथ टैगोर ने। तो फ्रेंड्स, राष्ट्रगान की जनगण मन जो था उसकी रचना की थी रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम सिक्कों के चांदी के सिक्कों का प्रचलन किस शासक ने करवाया था? समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, कुमारगुप्त महेंद्रदित्य या फिर स्कंदगुप्त। तो फ्रेंड, चांदी के सिक्कों का सर्वप्रथम प्रचलन हुआ था चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है, नील नदी की देन किसे कहते हैं? भारत को, मिस्र को, सूडान को या फिर जापान को। तो फ्रेंड्स, नील नदी की कहा जाता है कि ये मिस्र की देन है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है, भारत में गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत किया गया था? पहली, दूसरी, चौथी या फिर पांचवी। तो फ्रेंड्स, जो पंचवर्षीय योजना का यहाँ पे भारत के अंदर किया गया था वो थी पांचवी पंचवर्षीय योजना, जिसके अंदर ये नारा दिया गया था कि गरीबी को हटाओ। नेक्स्ट है, 1930 में गांधी जी ने सत्याग्रह किया तथा दांडी यात्रा क्यों की? नमक कानून तोड़ने के लिए, अंग्रेजों को भारत से निकालने के लिए, ए बा बी दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, 1923 में गांधी जी ने सत्याग्रह किया और वहाँ पे दांडी यात्रा भी शुरू की थी 1930 में। तो ये किया गया था नमक कानून को तोड़ने के लिए, क्योंकि अंग्रेज लोग नमक पे टैक्स लगाते थे और बहुत भारी कर उस पे लिया करते थे। तो इस कानून को तोड़ने के लिए गांधी जी ने दांडी यात्रा की। तो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज की वीडियो। आई होप आपको इन क्वेश्चंस से बहुत हेल्प मिली होगी। और ये था हमारा 2015 B.Ed Entrance exam के 2016 के प्रीवियस पेपर के बारे में डिस्कशन करेंगे, जिसके अंदर हम सामान्य ज्ञान के क्वेश्चंस के बारे में जानेंगे कि सामान्य ज्ञान से रिलेटेड कौन-कौन से क्वेश्चंस 2016 में पूछे गए थे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसका मत था कि औद्योगिक समाज पूंजीवादी पूंजीवादी समाज है? Robert Owen, Louis Blanc, Friedrich Engels या फिर कार्ल मार्क्स। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि औद्योगिक समाज पूंजीवादी समाज है तो ये मत दिया था कार्ल मार्क्स ने। उन्होंने ये कहा था कि जो भी फैक्ट्रियां लगी हैं वो पूंजी पर पूंजीपतियों का उनका मालिकाना हक है, यानी कि फैक्ट्रियों में लगी जो भी पूंजी है, जो पूंजी से फैक्ट्रियां लगाई गई हैं उस पर मालिकाना हक किसका होता है? पूंजीपतियों का होता है। और जो भी मजदूर उसमें मेहनत करते हैं उससे पूंजीपतियों का फायदा होता है। तो औद्योगिक समाज पूंजीवादी समाज है। तो ऑप्शन डी हमारे यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट है, भगत सिंह किसके नेता हैं? अनुशीलन समिति के, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन के, अभिनव भारत के या फिर अकाली दल के। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे बात करें, सचिन सान्याल तथा योगेश चंद्र चटर्जी ने वर्ष 1924 में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का गठन किया था। यह अखिल भारतीय स्तर पर पहला संगठन था। बाद में इसका नाम हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन हो गया और भगत सिंह इसके नेता थे। तो इसका राइट आंसर है option B, Hindustan Socialist Republic Association. Next question पे आते हैं, महाभाष्य के लेखक पतंजलि किसके समकालीन थे? चंद्रगुप्त मौर्य के, अशोक के, पुष्यमित्र शुंग के या फिर चंद्रगुप्त प्रथम के। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि महाभाष्य के लेखक पतंजलि जो समकालीन थे वो थे पुष्यमित्र शुंग के, क्योंकि फ्रेंड्स पतंजलि द्वारा पाणिनि ने अष्टाध्यायी पर महाभाष्य लिखा गया था और इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, चित्तौड़गढ़ का कीर्ति स्तंभ किसने बनवाया था? राणा सांगा ने, राणा कुंभा ने, राणा प्रताप ने या फिर राणा उदय सिंह ने। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे चित्तौड़ की कीर्ति स्तंभ की बात करें तो इसे सिसोदिया वंश के शासक राणा कुंभा ने बनवाया था 1433 से 1473 ईस्वी में, और ये बनवाया था माला से मालावा के जो शासक को परास्त कर चित्तौड़गढ़ में अपना कीर्ति स्तंभ स्थापित करने के लिए उन्होंने इसको बनवाया था। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है option B, Rana Kumbha. Next है, वह ब्रिटिश जिसने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के भारतीय विद्रोह को ब्रिटिश पार्लियामेंट में house parliament house of commons में राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी थी, वह कौन थे? अर्नेस्ट जोन्स थे, पारियर्स्टन थे, डिजरैली थे या फिर ग्लोइस्तु था। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, जो कि है डिजरैली। राष्ट्रीय विद्रोह की जो संज्ञा दी गई थी वो डिजरैली ने दी थी।
नेक्स्ट है, औरंगजेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों पर विजय प्राप्त की वे थे, यानी कि औरंगजेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों पर विजय प्राप्त की थी हमें उसके बारे में बताना है। ऑप्शन है अहमदनगर एवं बीजापुर, बीदर एवं बीजापुर, बीजापुर एवं गोलकुंडा या फिर गोलकुंडा एवं अहमदनगर। तो फ्रेंड्स औरंगजेब ने दक्षिण विजय के तहत सोलह सौ पिचासी ईस्वी में बीजापुर के शासक आदिल शाह द्वितीय और 8 अक्टूबर सोलह सौ बयासी को गोलकुंडा को विजित कर मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बीजापुर और गोलकुंडा। तो इसका ऑप्शन सी हमारे यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। कोयल के निम्नलिखित प्रकारों में से किस एक से शेष प्रकार की अपेक्षा अधिक प्रतिशत कार्बन अंश होता है? यानी कि हमें बताना है कि कोयले के अधिक निम्नलिखित प्रकारों में से एक विशेष प्रकार में अपेक्षाकृत अधिक प्रतिशत कार्बन होता है, तो वो कौन है? एंथ्रासाइट, बिटुमिन्स, लिग्नाइट या फिर पीट। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, जो कि है एंथ्रासाइट। इसके अंदर 90% कार्बन की मात्रा होती है और इसकी क्षमता उष्ण तापीय होती है तथा यह जलते समय धुआं नहीं देता और छूने पर हाथ ये भी काला नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाइट पर्वत पाए जाते हैं। हमें बताना है व्हाइट पर्वत कहाँ पाए जाते हैं। ऑप्शन है कनाडा में, नॉर्वे में, रूस में या फिर यूएसए में। तो फ्रेंड्स व्हाइट पत्थर पाए जाते हैं हमारे यूएसए में, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है कश्मीर घाटी में, शांत घाटी में, सुरमा घाटी में या फिर फूलों की घाटी में। तो फ्रेंड्स सर्वाधिक जैव विविधता जो पाई जाती है वो पाई जाती है केरल राज्य के शांत घाटी में। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। शांत घाटी कहाँ है फ्रेंड्स? ये हमारी केरल में है और वहां पे सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वरुणा प्रजाति है सरसों की, अलसी की, सूरजमुखी की या फिर तिल की। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें वरुणा प्रजाति की तो वरुण सरसों की एक तिलहनी फसल होती है, पूसा बोल्ड, पूसा जय किसान और वरुणा इसकी मुख्य प्रजातियां हैं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन ए है वो करेक्ट आंसर है। ये सरसों की प्रजाति है जिसमें तीन इसकी बहुत ही प्रमुख प्रजातियां होती हैं, जिसमें कि एक वरुणा है, पूसा बोल्ड है, पूसा जय किसान है। तो आप इनको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। निम्नलिखित में से किसे आप कायांतरित चट्टानों से संबंध करेंगे? तावा, गार्नेट, मैग्नीज या फिर पायराइट। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें यहाँ पे कायांतरित चट्टानों से संबंध करने की, तो यहाँ पर अगर हम कायांतरित चट्टान से संबंध करेंगे तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा हमारा ऑप्शन बी गार्नेट। गार्नेट कायनित चट्टानों से संबंध की जाती है।
नेक्स्ट है, कंधार स्थित है। कंधार कहाँ पे स्थित है? दक्षिण अफगानिस्तान में, उत्तरी अफगानिस्तान में, पूर्वी इराक में या फिर पश्चिमी पाकिस्तान में। तो फ्रेंड्स कांधार जो है वो अफगानिस्तान के कांधार प्रांत की एक राजधानी है और यह प्रांत अफगानिस्तान के दक्षिण पूर्व में पाकिस्तान सीमा पर स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा हमारा ऑप्शन यहाँ पर ए, दक्षिण अफगानिस्तान में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, दक्षिण अमेरिका का वह कौन सा नगर है जो अपनी चौड़ी सड़कों के कारण अमेरिका का पेरिस कहलाता है? यानी कि इसकी चौड़ी सड़कें होने के कारण इसको हम अमेरिका का पेरिस भी कहते हैं। सैंटियागो, ब्यूनस आयर्स, मेक्सिको सिटी या फिर रियो डी जेनेरो। तो फ्रेंड्स अगर इसके हम राइट ऑप्शन की बात करें तो वो है ऑप्शन बी ब्यूनस आयर्स, और ये अर्जेंटीना में स्थित है और यह प्राय दक्षिण का पेरिस के रूप में इसका उल्लेख किया जाता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, बाबा गारिया पूजा त्योहार मनाया जाता है अरुणाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में, राजस्थान में या फिर त्रिपुरा में। तो फ्रेंड्स अगर हम बाबा गरिया पूजा की बात करें तो यह त्रिपुरा राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है, इसे गौ माता की पूजा की जाती है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय अवस्थित है जिनेवा, लंदन, न्यूयॉर्क या दी हेग में। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें एमनेस्टी इंटरनेशनल की तो फ्रेंड्स इसका प्रारंभ, अगर हम थोड़ी हिस्ट्री की बात करें तो इसका प्रारंभ एक ब्रिटिश वकील पीटर कर्नेसन द्वारा 28 मई 1964 को समाचार पत्रों में दी गई एक अपील के साथ हुआ था। और इसका जो अगर हम बात करें मुख्यालय की तो इसका जो मुख्यालय है वो है लंदन में। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष 13 फरवरी को महिला दिवस मनाया जाता है स्मृति में, यानी कि किसकी स्मृति में? इंदिरा गांधी की, कमला नेहरू की, सरोजनी नायडू की या फिर रानी लक्ष्मीबाई की। तो फ्रेंड्स ये अगर हम बात करें कि ये किसकी स्मृति में मनाया जाता है तो वो है ऑप्शन हमारा सी, सरोजनी नायडू की। क्योंकि फ्रेंड्स इस दिन 13 फरवरी 1868 को हैदराबाद में सरोजनी नायडू का यहाँ जन्म हुआ था और इनको हम भारत कोकिला के नाम से भी जानते हैं, इसलिए इस दिन को महिला दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। नेक्स्ट आते हैं, मैग्सेसे पुरस्कार विजेता पहले भारतीय कौन थे? इंदिरा गांधी, किरण बेदी, टी एन शेषन या फिर विनोबा भावे। तो फ्रेंड्स मैग्सेसे पुरस्कार की बात करें कि ये सबसे पहले भारत में किसको दिया गया था, तो ये दिया गया था सबसे पहले विनोबा भावे को। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस पाकिस्तानी नागरिक को भारत सरकार द्वारा भारत रत्न से सम्मानित किया गया? ऑप्शंस हैं लियाकत अली खां, एम ए जिन्ना, खान अब्दुल गफ्फार खान या फिर मोहम्मद इकबाल। तो फ्रेंड्स, अगर हम यहाँ पर बात करें कि सबसे पहले पाकिस्तानी नागरिक को भारत सरकार द्वारा जो भारत रत्न दिया गया था वह कौन थे, तो फ्रेंड्स वो थे खान अब्दुल गफ्फार खान। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, मोहिनीअट्टम परंपरागत नृत्य है आंध्र प्रदेश का, कर्नाटक का, केरल का या फिर तमिलनाडु का। तो फ्रेंड्स, अगर हम मोहिनीअट्टम की बात करें कि ये कहाँ का है, तो मोहिनीअट्टम जो नाट हम बोले इसको कि परंपरागत नृत्य है तो वो है केरल का। जबकि अगर हम बात करें आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश का जो लोक नृत्य है, जो फेमस नृत्य है, वो है कुचिपुड़ी, घटा मर्दाल और कुंभी। और अगर हम वहीं कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक का जो लोक नृत्य है वो है यक्षगान, कुनीता, कर्मा, करगा आदि। तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है, मोहिनीअट्टम परंपरागत नृत्य है केरल का। नेक्स्ट है, वह कौन सा प्रथम भारतीय राज्य है जिसने प्लास्टिक की थैलियों के उपयोग पर पूर्ण रोक लगा दी थी? हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, झारखंड या फिर कर्नाटक। तो फ्रेंड्स, हिमाचल प्रदेश का सेब उद्योग प्लास्टिक की थैलियों से उत्पन्न पर्यावरण प्रदूषण से प्रभावित हो रहा था, तो इसके कारण हिमाचल प्रदेश ने प्लास्टिक की थैलियों के उपयोग पर पूर्ण रोक लगा दी थी। तो ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर है। क्वेश्चन पे आते हैं, राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के बीच कड़ी का काम कौन करता है? विधानसभा, विधान परिषद, मुख्यमंत्री या फिर राज्य मंत्री। तो फ्रेंड्स, मुख्यमंत्री राज्य मुख्यमंत्री राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के बीच की कड़ी का कार्य करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है, वो है मुख्यमंत्री, जो कि राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के बीच में कड़ी का काम करता है। नेक्स्ट है, लोकसभा में अधिकतम सीट कितनी निर्धारित की गई है? 545, 552, 555, 560। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें यहाँ पे लोकसभा की अधिकतम सीटों की जो निर्धारित की गई हैं तो वो है 552। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है, जिसमें कि 530 सदस्य राज्यों से होते हैं, 20 सदस्य संघ शासित प्रदेशों से होते हैं और दो सदस्य हमारे एंग्लो इंडियन होते हैं, जो कि हमारा जो प्रेसिडेंट होते हैं वो इनको अपॉइंट करते हैं और उनको अधिकार होता है इनको अपॉइंट करने का। तो यहाँ पे टोटल मिला के जो मेंबर होते हैं मैक्सिमम वो होते हैं पाँच सौ बावन। नेक्स्ट है, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है?
Lord Ripon, Lord Cornwallis, Lord Macaulay या फिर लॉर्ड मिंटो। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें कि भारत में स्थानीय सुशासन का जनक किसे कहा जाता है तो वो है लॉर्ड रिपन। इनका जो टाइम पीरियड है वो है 1880 से 1884 माना जाता है और इन्होंने 1882 ईस्वी में एक प्रस्ताव पारित कर स्थानीय शासन के लिए कई प्रावधान बनाए थे, इसलिए इन्हें स्थानीय सुशासन का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, किस राज्य में सर्वप्रथम महिलाओं को पंचायती राज संस्था में 50% आरक्षण दिया गया? उत्तर प्रदेश, बिहार, कर्नाटक या फिर पश्चिम बंगाल। तो फ्रेंड्स कुछ राज्य ऐसे हैं जैसे कि बिहार, मध्य प्रदेश, केरल, उड़ीसा, हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, मणिपुर, उत्तराखंड, राजस्थान, यहाँ पर महिलाओं को जो पंचायती राज संख्या में 50% आरक्षण दिया गया है, लेकिन सर्वप्रथम बिहार में 50% आरक्षण महिलाओं को पंचायती राज संस्था में दिया गया था, इसलिए यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी जो कि है बिहार। नेक्स्ट है, वर्तमान भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? 10, 11, 12 या फिर 13। तो फ्रेंड्स अगर हम वर्तमान की बात करें मौलिक हमारे पास कितने हैं कर्तव्य, तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा ऑप्शन बी जो कि है हमारा 11। यहाँ पे जो हमें मौलिक कर्तव्य मिले हुए हैं वो मिले हैं हमें 11। नेक्स्ट है, तारों के रंग सूचक होते हैं भार के, आयतन के, प्रकीर्ण के या फिर ताप के। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी जो कि है ताप के। नेक्स्ट है, एक तत्व के समस्थानिक में होते हैं समान भौतिक गुण, विभिन्न परमाणु संख्या, भिन्न रासायनिक गुण, न्यूट्रॉनों की अलग-अलग संख्या। तो फ्रेंड्स एक तत्व के समस्थानिक अगर हम बात करें इसके राइट आंसर की, तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, न्यूट्रॉनों की संख्या अलग-अलग, न्यूट्रॉनों की अलग-अलग संख्या के कारण। नेक्स्ट है, घास के पारितंत्र में संख्या का पिरामिड होता है, सीधा, उल्टा, रेखीय या फिर ऋणात्मक। तो फ्रेंड्स अगर हम घास के यहाँ पे पारितंत्र में संख्या का पिरामिड की बात करें तो यहाँ पे इसका ऑप्शन ए हमारा करेक्ट होगा जो कि सीधा होता है। नेक्स्ट है, मस्तिष्क की विद्युत क्षमता के द्वारा बनाई जाती है, ठीक है, रुधिर दाबमापी के द्वारा, ईसीजी के द्वारा या फिर ईईजी के द्वारा या फिर सीटी स्कैन के द्वारा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अगर हम मस्तिष्क की बात करें कि विद्युत क्षमता किसके द्वारा बताई जाती है, तो वो बताई जाती है हमारी ईईजी के द्वारा।
नेक्स्ट है, है हमारा क्वेश्चन। इसके बाद हम क्वेश्चन अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। वर्षा वाहक बादल काले दिखते हैं क्योंकि उनके द्वारा सभी रोशनी प्रकीर्ण हो जाती है, उनमें बड़ी संख्या में जल विद्युत सारी धूप खींच लेते हैं, या फिर ये धूप को द्वारा वातावरण में प्रतिबिंबित करते हैं, या फिर ऐसे बादलों में जल वाष्प पर अत्यधिक धूप संघनित होती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें बताना है कि जो वर्षा वाहक बादल काले दिखते हैं वो ऐसा क्यों होता है। तो फ्रेंड्स वो होता है हमारे द्वारा जो वातावरण में जो प्रतिबिंबित होता है उसके कारण। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट है, वे धूप को द्वारा वातावरण में प्रतिबिंबित करते हैं, इसके कारण जो हमारे वर्षा वाहक बादल होते हैं वो हमें काले दिखाई देते हैं। फ्रांस में राजतंत्र के उन्मूलन के समय स्थापित जैको जैकोबिन क्लब के सदस्य समाज के किस हिस्से से संबंध रखते थे? कम समृद्ध हिस्से से, कुलीन वर्ग से, अमीर वर्ग से, या फिर अमीर और कुलीन दोनों से। तो फ्रेंड्स फ्रांस के राजतंत्र के उन्मूलन के समय जो जैकोबिन क्लब के सदस्य थे वो कम समृद्ध हिस्से से संबंध रखते थे। तो इसका ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट है। फ्रेंड्स यहाँ पे इनमें जो इंक्लूड हुए थे लोग वो थे जूता बनाने वाले, पेस्ट्री बनाने वाले, घड़ी साज छपाई करने वाले, नौकर व दिहाड़ी मजदूर, इस तरह के लोग इसमें शामिल थे। नेक्स्ट है, प्रथम विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्र में कौन से देश शामिल थे? Germany, Austria, England, France, Poland, Germany, France, Italy, England, France, रूस। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें प्रथम विश्व युद्ध के समय जो मित्र राष्ट्र में लोग शामिल थे वो थे इंग्लैंड, फ्रांस और रूस। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारे यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जब रॉलेट एक्ट पारित हुआ था तो उस समय भारत का वायसराय कौन था? Lord Irwin, Lord Reading, Lord Chelmsford या फिर लॉर्ड बेवेल। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है वो है option C Lord Chelmsford. Rowlatt Act के समय भारत का वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, अशोक द्वारा स्थापित सबसे सुरक्षित स्तंभ क्या है? लौरिया नंदनगढ़ का, सांची का, सारनाथ का या फिर कौशाम्बी का? तो फ्रेंड्स अशोक द्वारा स्तंभ सबसे सुरक्षित स्तंभ है लौरिया नंदनगढ़ का। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रगामी भूमिका निभाई? ब्रजभाषा, अवधी, खड़ी बोली या फिर भोजपुरी? तो फ्रेंड्स अमीर खुसरो ने जो अग्रिम भूमिका निभाई थी वो थी खड़ी बोली के विकास में। तो ऑप्शन थर्ड हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके प्रशासन काल में स्थायी बंदोबस्त प्रारंभ किया गया? Warren Hastings, Lord Cornwallis, Sir John Shore या फिर लॉर्ड वेलेस्ली। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी लॉर्ड कॉर्नवालिस। लेकिन फ्रेंड्स लॉर्ड कॉर्नवालिस ने सर जॉन शोर की मदद से ये प्रारंभ किया था स्थायी बंदोबस्त की प्रथा को।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, कल्हण की राजतरंगिणी को किसने आगे बढ़ाया? विल्हर एवं मेरुतुंग ने, विल्हर एवं मम्मट ने, जोनराज एवं मेरुतुंग ने या फिर जोनराज एवं श्रीधर ने। तो फ्रेंड्स कल्हण की जो राजतरंगिणी थी उसको बढ़ाया जोनन एंड श्रीधर ने, जोनराज एवं श्रीधर। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस सागर में लवणता सबसे अधिक पाई जाती है? कैस्पियन सागर, भूमध्य सागर, लाल सागर या फिर मृत सागर। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी मृत सागर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में मैंगनीज का सर्वाधिक उत्पादन करता है? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, कर्नाटक या फिर उड़ीसा। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी उड़ीसा। नेक्स्ट है, अब हमें इसमें सुमेलित बताना है कि कौन सा किससे सुमेलित नहीं है। नागल बांध सतलज, सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा, नागार्जुन सागर गोदावरी या फिर हीराकुंड बांध महानदी। तो फ्रेंड्स इसमें से हमें यहाँ बताना है कि कौन से किस्सा मैच नहीं होता है। तो फ्रेंड्स इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, जो कि हमारा नागार्जुन सागर और गोदावरी, ये इसका राइट आंसर नहीं है। नागार्जुन सागर जो परियोजना है वो उसका बांध आंध्र प्रदेश के हैदराबाद में कृष्णा नदी पर बना हुआ है। तो यहाँ पर ये गोदावरी नदी दे रखी है जो कि गलत आंसर है। तो हमारा ऑप्शन सी यहाँ पे सही है। नेक्स्ट है, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा में निम्न में से कौन सा ग्रह अधिकतम समय लेता है? पृथ्वी, बृहस्पति, मंगल या फिर शुक्र। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें कि जो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा लेने में कौन सा अधिक समय लेता है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, जो कि है बृहस्पति। बृहस्पति यहाँ पे सबसे ज्यादा टाइम लेता है और सबसे ज्यादा कम समय जो लेता है वो है बुध, जो कि 88 दिन में परिक्रमा करता है। शुक्र करता है 224.7 दिन में, जबकि वरुण जो है वो 164.8 वर्ष लेता है। लेकिन अगर हम यहाँ ऑप्शंस की बात करें तो यहाँ पे बृहस्पति सबसे ज्यादा टाइम ले रहा है, जो कि इसका टाइम है 11.9 वर्ष। हम नेक्स्ट आते हैं, बाकू किस लिए प्रसिद्ध है? लोहा उद्योग के लिए, हवाई जहाज उद्योग के लिए, समुद्री जहाज उद्योग के लिए या फिर पेट्रोलियम के लिए। तो फ्रेंड्स बाकू जो फेमस है यहाँ पर, ये फेमस है हमारे पेट्रोलियम के लिए। तो ऑप्शन डी यहाँ पर हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, हरित क्रांति के प्रयुक्त मुख्य पादप यानी फसल कौन सा था? जैपोनिका चावल, भारतीय चावल, समर गेहूं या फिर मैक्सिकन गेहूं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम हरित क्रांति में प्रयुक्त मुख्य पादप की बात करें तो वो था मैक्सिकन गेहूं। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है।
नेक्स्ट है, नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं नॉर्वे सरकार द्वारा, स्विट्जरलैंड सरकार द्वारा, स्वीडन सरकार द्वारा या फिर स्वीडिश अकादमी द्वारा। तो फ्रेंड्स नोबेल पुरस्कार जो दिए जाते हैं ये दिए जाते हैं हमारे स्वीडिश अकादमी द्वारा। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, डॉक्टर अमर्त्य सेन को नोबेल पुरस्कार उनके निम्न में से किस एक के योगदान के अभिज्ञान में दिया गया? श्रम अर्थशास्त्र, विपणन अर्थशास्त्र, मौद्रिक अर्थशास्त्र या फिर कल्याणकारी अर्थशास्त्र के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें डॉक्टर अमर्त्य सेन को नोबेल पुरस्कार क्यों दिया गया था, तो ये दिया गया था कल्याणकारी अर्थशास्त्र के लिए। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे डायनासोर्स का कब्रिस्तान कहा जाता है? चीन, मोंटाना, अर्जेंटीना या फिर ब्राजील। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे बात करें कि डायनासोर्स के कब्रिस्तान की, तो फ्रेंड्स ये कहा जाता है मोंटाना को। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, अंधा युग के लेखक कौन है? रामधारी सिंह दिनकर, महावीर प्रसाद द्विवेदी, धर्मवीर भारती या फिर मोहन राकेश। तो फ्रेंड्स अंधा, अंधा युग के जो लेखक हैं वो हैं डॉक्टर धर्मवीर भारती। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, भारत का संविधान कैसा संविधान है? धर्मनिरपेक्ष, सांप्रदायिक, हिंदुत्ववादी या फिर इस्लाम से प्रेरित। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर भारत, बात करें भारत के संविधान की, तो भारत का संविधान एक धर्मनिरपेक्ष संविधान है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, संसद के गठन का वर्णन भारतीय संविधान के किस भाग में किया गया है? भाग सेकंड, भाग थर्ड, भाग फोर्थ या फिर भाग फिफ्थ। तो फ्रेंड्स अगर हम संसद के यहाँ पर गठन के वर्णन की बात करें तो ये दिया गया है भाग फिफ्थ में। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? पांच वर्ष, छह वर्ष, दस वर्ष या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स राज्यसभा के सदस्यों का जो कार्यकाल होता है वो होता है हमारे छह वर्ष का। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है, ये होता है छह वर्ष का। देखिए यहाँ पर जो 2017 में फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, दांडी यात्रा शुरुआत महात्मा गांधी ने कहाँ से की थी? दांडी, पोरबंदर, अहमदाबाद और साबरमती आश्रम, बताइए। और इसके रिलेटेड और भी इंफॉर्मेशन हो आपको तो वो भी बताइएगा, कब शुरू की, डेट क्या थी, आ, इनके साथ कितने लोग थे, इस तरह की इंफॉर्मेशन अगर आपको हो तो जरूर बताइए, नहीं तो मैं फिर आपको बाद में बताऊंगी, ठीक है।
देखिए दांडी यात्रा की शुरुआत की बात करें तो ये इन्होंने शुरू की थी साबरमती आश्रम से, जो कि हमारा अहमदाबाद में है। और ये इन्होंने यात्रा शुरू की थी, वो नोट कर लीजिए आप, 12 मार्च 1930 को, ठीक है। 12 मार्च 1930 से दांडी यात्रा शुरू की गई थी साबरमती आश्रम से। और इसमें इन्होंने कितने लोग थे, 78, ठीक है, 78 साथी थे इनके जो कि इस सत्याग्रह के लिए प्रस्थान हुए थे। और ये 24 दिन की लंबी यात्रा थी जो कि 5 अप्रैल 1930 को डांडी पहुंचे थे, वहां खत्म हुई थी। और 6 अप्रैल 1930 को इन्होंने मुट्ठी भर नमक लेकर सविनय अवज्ञा आंदोलन का श्री गणेश किया था। तो ये भी पूछा जा सकता है सविनय अवज्ञा आंदोलन कब से शुरू हुआ, तो वो हुआ था हमारा 1930 में ही, ठीक है। तो यहाँ पे इसका ऑप्शन डी राइट आंसर है। होप यहाँ पर आपने जितनी भी इंफॉर्मेशंस मैंने आपको बताई हैं आपने नोट कर लिए होंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, सुप्रसिद्ध वाद आईएनए मुकदमा से जुड़े अधिवक्ता निम्न में से कौन थे? अब सुप्रसिद्ध वाद जो था आईएनए, उससे जुड़ा जो अधिवक्ता थे वो कौन थे? भूला भाई देसाई, आसिफ अली, सुभाष चंद्र बोस या फिर सी राजगोपालचारी, बताइए। देखिए यहाँ पर एनए मुकदमे की बात की गई है तो ये थे भूलाभाई देसाई और इनके साथ कौन-कौन थे तो वो भी नोट कर लीजिए। इस मुकदमे की पैरवी की थी कैलाशनाथ काटजू, सर तेज बहादुर सप्रू, जवाहरलाल नेहरू और भूलाभाई देसाई, इन सब ने मिलके की थी। और भूलाभाई देसाई जो थे वो इस अध्यक्षता में वो सॉरी इस वकीलों के जो समूह थी उसकी अध्यक्षता की थी इन्होंने। और ये 1945 में लाल किले में आजाद हिंद फौज के सिपाहियों के प्रसिद्ध मुकदमे की पैरवी करने के लिए किया गया था। तो अब देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन से आपको ये लगेगा कि ये कौन सा मुकदमा है और ये क्यों पूछा गया है। तो ये हमारा आजाद हिंद फौज से जुड़ा हुआ मुकदमा था जो कि 1945 में लाल किले में के रूप में, मतलब लाल किले में जो आजाद हिंद फौज के सिपाहियों के जो प्रसिद्ध मुकदमा हुआ था उसकी पैरवी के लिए इन्होंने ये काम किया था। और इनका नाम था भूलाभाई देसाई, जो कि मैंने आपको बताया कि इनके साथ तीन लोग और थे, कैलाशनाथ काटजू, नोट कर लीजिए, सर तेज बहादुर सप्रू और जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। तो ये था इसका। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता की नवगृहीत तिरंगा पहली बार किस कांग्रेस अधिवेशन में फहराया गया था? कलकत्ता अधिवेशन 1920, नागपुर सत्र का वार्षिक अधिवेशन 1920, लाहौर अधिवेशन 1929 और हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन 1938। बताइए स्वतंत्रता की जो नवगृहीता तिरंगा थी पहली बार किस कांग्रेस अधिवेशन में उसको फहराया गया था?
बहुत घुमा के क्वेश्चन कर दिया है ये, इस तरह से पूछा जा सकता था कि पहली बार तिरंगा कहाँ पे फहराया गया था स्वतंत्रता के बाद। करें। देखिए, अगर हम यहाँ पे तिरंगा फहराने की बात करें तो सबसे पहले फहराया गया था लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में, और ये जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में ये ऐतिहासिक कार्य हुआ था। इससे जिसमें संबंधित प्रस्ताव पारित होने के बाद जवाहरलाल नेहरू ने पूर्ण स्वराज्य लक्ष्य की घोषणा की थी और जवाहरलाल नेहरू ने लाहौर में रावी नदी के तट पर भारतीय स्वतंत्रता का झंडा लहराया और वो झंडा हमारा क्या था? वो था तिरंगा। ठीक है, तो ये यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मातृदेवी की पूजा किस सभ्यता से संबंधित थी? आर्य सभ्यता, भूमध्य सागरीय सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता या फिर उत्तर वैदिक सभ्यता? बताइए। मातृदेवी से भी बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बहुत जल्द अभी हम क्वेश्चंस डिस्कस कर लें, बीच बीच में हम इनसे रिलेटेड जो भी नोट्स हैं वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। देखिए दोपहर को बारह बजे, ठीक है, हम इम्पोर्टेंट क्लासेस रख रहे हैं। उस इम्पोर्टेंट क्लासेस में हम अपने नोट्स भी डिस्कस करेंगे और इसके साथ ही साथ जो भी प्रीवियस पेपर है वो डिस्कस करेंगे, तो आप वो भी ज़रूर देखिएगा। कल की हमने क्लास में 2017 का ही हिंदी का पेपर डिस्कस किया था, ये जीके का पेपर है। डेली 12 बजे एक स्पेशल क्लास हुआ करेगी, ठीक है, तो उसमें हम ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे और जो पहले की क्लासेस हमारी इवनिंग में चलती हैं वो उसी तरह से चलती रहेंगी, ठीक है। जैसे कि साढ़े सात बजे हमारी कॉमर्स की क्लास होती है, नौ बजे इंग्लिश और जीके, ये ऑल्टरनेटिव डेट्स पे चलेगा। अब आ, एक दिन जीके होगी और एक दिन इंग्लिश होगी। रीजनिंग का हम अभी टाइम बना लेंगे, वैसे रीजनिंग का हमारा कोर्स काफ़ी हो चुका है, लेकिन फिर भी रीजनिंग के लिए भी मैं आपको टाइम बता दूंगी कि रीजनिंग की क्लास कब से चलेगी, ठीक है। तो आप टाइमली देख लीजिएगा सारी क्लासेज और अपनी प्रैक्टिस बना के रखिए, क्योंकि आपका उन्नीस मई को पेपर है। हो गया आंसर इसका। देखिए, अगर हम यहाँ मातृ देवी की पूजा किस सभ्यता से संबंधित है इसकी बात करें, आर्य सभ्यता हो गई, भूमध्य सागरीय सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, तो देखिए ये इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा जो हड़प्पा सभ्यता में ऐसे प्रचुर साक्ष्य मिले हैं जिसके आधार पर ये कहा जा सकता है कि मातृ देवी की उपासना वहाँ व्यापक रूप से प्रचलित थी, यानी कि हड़प्पा से, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग देखिए यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा। अब आप हड़प्पा मैंने आपको बोल दिया, उसके अकॉर्डिंग भी आप यहाँ पे बता सकते हैं। तो हड़प्पा किससे संबंधित है? सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। सिंधु घाटी सभ्यता में मृण मूर्तियों, मुद्राओं आदि पर आकृतियां, इनसे चित्र उभरे मिलते हैं जिसमें नारी उपासना के प्रचलन के साक्ष्य भी मिलते हैं, ठीक है। अब है किस बौद्ध संत के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म को ग्रहण किया, यानी कि किसके प्रभाव में आकर अशोक ने बौद्ध धर्म को अपनाया था? विष्णुगुप्त, उपगुप्त, ब्रहमगुप्त या फिर बृहदगुप्त, बताइए।
देखिए जो यहाँ पर अशोक की बात की गई है तो अशोक ने जो बौद्ध धर्म ग्रहण किया था वो किया था उपगुप्त संत थे उनके प्रभाव में आकर। और अगर हम यहाँ पर बात करें तो सिंगली अनुश्रुतियों, दीपवंश एवं महावंश के अनुसार ये कहा गया है कि अशोक को उनके शासन के चौथे वर्ष में निग्रोध नामक भिक्षु ने बौद्ध धर्म में दीक्षित किया। तत्पश्चात मोगली लुप्तिस प्रभाव से वह पूर्ण रूप से बौद्ध बन गया। यानी कि अलग-अलग बातें हैं, कहीं कुछ कहा गया है, कहीं कुछ कहा गया है, लेकिन अगर हम ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बात करें तो उपगुप्त है। और अगर ऑप्शंस में ये भी दिया जाता है कि निग्रोध, कौन सा निग्रोध, ठीक है, अगर उप उपगुप्त की जगह निग्रोध दिया हो तो आप उस पर भी टिक कर सकते हैं, क्योंकि कहीं ये बात की गई है कि निग्रोध नामक भिक्षु के प्रभाव में आकर बौद्ध धर्म की दीक्षा ली, और कुछ लोगों का कहना है कि उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु को इनका इसका श्रेय जाता है। तो आप देख लीजिएगा ऑप्शन में निग्रोध है तो उसको टिक करिए और उपगुप्त है तो उसको टिक करिए, ठीक है। वैसे दोनों नहीं आएंगे एक साथ में। नेक्स्ट देखिए, देखिए मैं चाहूँ तो आपको डायरेक्ट आंसर भी बता सकती हूँ, लेकिन मैं बाकी सारी चीज़ें और इसलिए भी डिस्कस कर रही हूँ क्योंकि प्रीवियस पेपर करने का एक मेथड ये भी होता है कि जब भी आप प्रीवियस पेपर करें तो उसमें जो भी ऑप्शंस दिए हैं उनको भी अच्छे से डिस्कस कर लें, क्योंकि एग्जाम में जो इस बार ऑप्शंस हैं वो अगली बार क्वेश्चंस भी बन सकते हैं, यानी कि घुमा के दे देते हैं क्वेश्चंस को, ऑप्शंस बना देंगे, ऑप्शंस को क्वेश्चंस। इसलिए मैं आपको डीपली बता रही हूँ, यूं मैं आपको बस डायरेक्ट आंसर नहीं बता सकती, ठीक है। तो अगर आपको टाइम लगता है, ज़्यादा वेस्ट हो रहा है, तो आप बाद में जब ये ऑफलाइन हो जाएगी तब देख लीजिएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान के माउंट आबू में स्थित दिलवाड़ा का जैन मंदिर किस धर्म के अनुयायियों के द्वारा निर्मित किया गया था? बौद्धों द्वारा, जैनियों द्वारा, हिंदुओं द्वारा या फिर सिखों द्वारा? बताइए। देखिए दिलवाड़ा मंदिर जो है वो जैनियों द्वारा निर्मित किया गया था। ये कहा जाता है कि भीम प्रथम के सामंत बिमल ने आबू पर्वत के में पर ये दिलवाड़ा मंदिर है और इसका निर्माण किया था जैनों द्वारा, इसलिए इसे जैन मंदिर जैन मंदिर का निर्माण भी करवाया था। यहाँ पे आपको जैन मंदिर भी मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, गीत गोविंद के लेखक कौन थे? जयदेव, कल्हण, कालिदास या फिर राजा राव? बहुत सिंपल है ये क्वेश्चन, बताइए क्या होगा आंसर। देखिए गीत गोविंद जो है इसके लेखक थे जयदेव। इस पुस्तक में इन्होंने कृष्ण की गोपियों संग लीला की वर्णना की है, किस तरह से उन्होंने गोपियों के संग लीला की थी, और इन गोपियों में सबसे ज्यादा राधा के बारे में वर्णन मिलता है, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, दिल्ली का वह कौन, वह कौन सुल्तान था जिसने खलीफा से किसी भी प्रकार की पदवी ग्रहण नहीं की थी? बलबन, कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी या फिर इल्तुतमिश? बताइए। देखिए यहाँ पर बात करें खलीफा से किस प्रकार की पदवी ग्रहण नहीं की, तो वो थे यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी। अब थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए अगर हम बात करें जियाउद्दीन बर्नी के कथानुसार अलाउद्दीन खिलजी जो था वो दिल्ली का पहला ऐसा सुल्तान था जिसने धर्म पर राज्य का नियंत्रण स्थापित किया था, यानी कि धर्म के ऊपर राज्य का नियंत्रण कर रखा था। और अलाउद्दीन ने राजपथ के विषय में बलबन के विचार को पुनर्जीवित किया। वह राजा की सार्वभौमिकता में विश्वास रखता था जो पृथ्वी पर ईश्वर की प्रतिनिधि है। वो खुद को क्या कहता था कि मैं ईश्वर का, पहले उसने खुद को ईश्वर कहा, लेकिन किसी ने उस पर विश्वास नहीं किया, फिर उसने कहा कि मैं ईश्वर का एक प्रतिनिधि हूँ, ठीक है, प्रतिनिधि मात्र हूँ। खुद उसने खुद को ईश्वर की जगह रखा। उसने अपनी शक्ति की वृद्धि के विषय में खलीफा से भी किसी प्रकार की कोई अनुमति लेना आवश्यक नहीं समझा, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हमारे सौर मंडल का कौन सा ग्रह आकार में पृथ्वी के समान है? बुध, मंगल, शुक्र या बृहस्पति? देखिए यहाँ पर बात करें तो शुक्र इसका राइट आंसर हो जाएगा। शुक्र सबसे निकटतम ग्रह है पृथ्वी के और इसे पृथ्वी का भगिनी ग्रह भी कहा जाता है। और अगर इसके घनत्व, आकार और व्यास की बात करें तो ये पृथ्वी के समान ही है। इसे सांझ का तारा भी कहा जाता है, इसे भोर का तारा भी कहा जाता है। यह चमकीला और सबसे गर्म ग्रह है। गर्म ग्रह क्यों है? क्योंकि ये यहाँ पर ये सूर्य के पास भी है और इसका कोई उपग्रह भी नहीं है। तो ये कुछ चीजें याद कर लीजिए। भोर का तारा एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, सांझ का तारा पूछा जाता है। तो ये सारे कौन है? शुक्र ग्रह हैं, ठीक है। फिर है निम्न में से किस ग्रह के अपने उपग्रह नहीं है? मंगल, नेपच्यून, बुध या प्लूटो, किसका अपना उपग्रह नहीं है? बताइए। अब देखिए मैंने अभी आपको ऊपर बताया था शुक्र, शुक्र का अपना उपग्रह नहीं है, लेकिन शुक्र यहाँ ऑप्शन में नहीं है, तो एक और याद कर लीजिए, बुध और शुक्र इन दोनों के ही अपने उपग्रह नहीं है। अब उपग्रह क्यों नहीं है इसका रीजन भी मैं अभी आपको ऊपर बताया था कि ये सूर्य के बहुत नजदीक है, इसलिए इनका, इनके कोई उपग्रह नहीं है। सूर्य के निकटता के कारण इनका उपग्रह नहीं है, ठीक है। और शुक्र को ज्यादा चमकीला भी क्यों कहा जाता है, गर्म ग्रह क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये सूर्य के निकट है। नेक्स्ट है वायुमंडलीय दशा के अध्ययन को क्या कहा जाता है? एस्ट्रोलॉजी, मेट्रोलॉजी, सिस्मोलॉजी या फिर एस्ट्रोनॉमी? बताइए।
यहाँ पर बात की गई है वायुमंडलीय दशा के लिए। देखिए यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी मेट्रोलॉजी। और भी देख लेते हैं एस्ट्रोलॉजी, नोट कर लीजिए एग्जाम में सिस्मोलॉजी तो बहुत पूछा जाता है, हो सकता है कि नीचे भी पूछा हो, सॉरी नीचे नहीं पूछा हो, मुझे आ, अभी आ, थोड़ा कंफ्यूजन था। हाँ, सिस्मोलॉजी जो है वो आपका 2020 में आया था, ठीक है। तो ऑप्शंस भी पूछ ले जाते हैं, तो कोई भी ऑप्शन स्किप मत करिए, एस्ट्रोलॉजी लिख लीजिए। एस्ट्रोलॉजी जो होती है वो ब्रह्मांड में जितनी भी वस्तुएं हैं उनकी गतिविधियों का अध्ययन करने के लिए होती है एस्ट्रोलॉजी। मेट्रोलॉजी हो गई वो वायुमंडलीय दशा के अध्ययन की, सिस्मोलॉजी हो गई हमारी भूकंप और उनके तरंगों का अध्ययन करना। और एस्ट्रोनॉमी की बात करें तो एस्ट्रोनॉमी ब्रह्मांडीय वस्तुओं की गति का मानव के साथ संबंध, यानी कि एस्ट्रोनॉमी के अंदर हम क्या करते हैं, आपने देखा होगा एस्ट्रोनॉट जाते हैं वो ये देखते हैं कि वहाँ पे जीवन है या नहीं, इंसान कि, किस तरह सांस ले सकता है, मतलब मानव के साथ किस तरह संबंध है, ये देखा जाता है एस्ट्रोनॉमी के अंदर, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, विश्व की सबसे बड़ी नदी माजुली किस राज्य में अवस्थित है? अरुणाचल प्रदेश, आसाम, त्रिपुरा या फिर मिजोरम, बताइए। देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी आसाम। अब थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। माजुली विश्व की सबसे बड़ी नदी द्वीप है। यह द्वीप जो है वो राज, असम की राजधानी गुवाहाटी से लगभग 200 किलोमीटर पूर्व में अवस्थित है और यह द्वीप जो है वो ब्रह्मपुत्र एवं उसकी सहायक नदियों के निक्षेपण से बना है, ठीक है। तो ये भी पूछा जा सकता है इस बार कि माजुली द्वीप कैसे बना है, तो ये ब्रह्मपुत्र और उसकी सहायक नदियों के निक्षेपण से बना है और ये आसाम के जो राजधानी गुवाहाटी है उससे 200 किलोमीटर पूर्व में स्थित है, ठीक है। अब है पश्चिमी घाट के उत्तरी भाग को किस नाम से जाना जाता है? कोरोमंडल तट, मालाबार तट, कोंकण तट या फिर उत्तरी सरकार सिरकार, बताइए। देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी कोंकण तट। पश्चिमी घाट का जो उत्तरी भाग है वो हमारा कोंकण कहलाता है। पश्चिमी तट में अवस्थित जितने भी मैदान हैं गुजरात से प्रारंभ होकर केरल तक जो जाते हैं, यह 1600 किलोमीटर लंबे होते हैं। और इनकी इस इसमें कौन कौन से राज्य के आते हैं? महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक इसमें आते हैं, ठीक है। कितना है? 1600 किलोमीटर का है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है कोंकण हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस प्रजाति के वृक्ष नीलगिरी में सामान्य रूप से मिलते हैं? साल, पीर, यूकेलिप्टस और टीक, बताइए।
क्या पाए जाते हैं नीलगिरी में सामान्य रूप से? जल्दी आंसर करिए। देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी यूकेलिप्टस। ठीक है, अब यहाँ पर अगर हम बात करें तो नीलगिरी में प्राकृतिक घास, भूमि, झाड़ियाँ ये बहुत मिलती हैं। इसके अलावा यहाँ पे शोला वन बहुतायत पाए जाते हैं, लेकिन इनका जो ह्रास होता है गहन कृषि और बहुत यातायात के साधनों द्वारा हुआ है, यानी कि अभी कम हो गए हैं। और यहाँ के वनों के ह्रास में सबसे ज़्यादा क्या है वो है वाणिज्यिक रोपण और यूकेलिप्टस जैसे वनों की भूमि का अहम है, यानी कि इनके कारण यूकेलिप्टस हो गया, वाणिज्यिक यानी कि इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण भी यहाँ पर इनकी कमी हो गई है। तो सबसे ज़्यादा क्या पाए जाते हैं? यूकेलिप्टस। अब देखिए यहाँ पर आपको सही युग्म चुनना है। चंबल, नर्मदा, सोन, यमुना और मानस, ब्रह्मपुत्र। बताइए किसकी क्या क्या सहायक नदी है, कौन सा सही युग्म है? केवल तीन, एक दो, दो तीन या ये सभी? बताइए क्या होगा राइट आंसर। देखिए इसमें जो सही युग्म है वो है केवल तीसरा, जो कि है मानस और ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है मानस। अब देख लीजिए एक बार यहाँ पर आप नोट कर लीजिए गंगा की सहायक नदी कौन कौन सी है। तो देखिए गंगा की सहायक नदी आप नोट करिए, गोमती, सोन, घाघरा, कोसी और महानदी, ये गंगा की सहायक नदी हैं। अब बात करें यहाँ पे यमुना की, तो यमुना की सहायक नदी है चंबल, केन और बेतवा। ब्रह्मपुत्र की बात करें तो ब्रह्मपुत्र की है मानस, लोहित, दिवांग, दिहांग आदि। ठीक है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ऑप्शन थ्री जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब आपको ये बताना है यहाँ पर जो चंबल है वो सहायक नदी किसकी है, यानी कि इसकी मुख्य नदी क्या है और सोन की मुख्य नदी क्या है। ठीक है, क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भारत की निम्न कृषि उत्पादकता के लिए उत्तरदायी नहीं है? सहकारी कृषि, आवश्यक आदनों की उपलब्धता, भूमि के उपभाग और उसकी अधिकारिता, या फिर कमजोर वित्त व्यवस्था और विपणन। बताइए।
क्या होगा आपके अकॉर्डिंग इसका आंसर? जल्दी कमेंट करिए। देखिए यहाँ पर आवश्यक आदानों की उपलब्धता, उपलब्धता कैसे यहाँ पर उत्तरदायी हो सकती है? नहीं है, ठीक है। यहाँ पे उपलब्धता अगर हम बात करें तो उपलब्धता तो हमारे लिए बहुत अच्छी है। यहाँ पे सहकारी कृषि हो सकती है, भूमि के उपभागों और उसकी अधिकारिता हो सकती है, कमजारी कमजोर वित्त व्यवस्था और विपणन हो सकती है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कुछ और कारक भी हैं, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। जैसे जोतों का आकार छोटा होना, उसके कारण भी हमारी कृषि उत्पादकता में कमी आएगी। कृषि में यंत्रीकरण और मशीनीकरण का अगर अभाव होगा, उससे भी हमें कृषि उत्पादकता हमारी प्रभावित होगी। और जो वित्त की अनुचित प्रयोग हो गया, आवश्यक कृषि आदानों के अभाव के कारण, यानी कि हमारे पास अगर अच्छे से मशीनरी नहीं होगी, हमारे पास फाइनेंस नहीं होगा, या फिर हमारे पास जो खेत है उसका जो आकार है वो छोटा होगा, तो इसमें हमारी उत्पादकता क्या है, कम आएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अब, इनमें से कौन लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए अपरिहार्य है? स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव, अवसर की समानता, अधिकारों की सुरक्षा और ये सभी। बताइए। देखिए यहाँ पर लोकतांत्रिक व्यवस्था के अपरिहार्य की बात करें तो स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव, अवसर की समानता और अधिकारों की सुरक्षा, ये सभी ही करेक्ट है। यहाँ पर लोकतंत्र के पांच गुण धर्म होते हैं मुख्यतः, अगर आप चाहते हैं तो नोट कर लीजिए। देखिए पहला है निर्वाचित प्रतिनिधि, दूसरा है प्रतिनिधियों के निर्वाचन के लिए निष्पक्ष चुनाव, तीसरा है नागरिक अधिकार, चौथा है विधि का शासन और पांचवा है स्वतंत्र न्यायपालिका। ये पांच हमारे गुण धर्म है लोकतंत्र के, जिसके बेस पर हमारा पूरा लोकतांत्रिक व्यवस्था हमारी टिकी हुई है, ठीक है। अब देखिए संविधान किस तिथि को पूर्णता बनकर तैयार हुआ था, आपको ये बताना है। 26 जनवरी 1950, 26 दिसंबर 1949, 26 जनवरी 1949 या फिर 30 नवंबर 1950।
देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो 29 अगस्त 1947 को संविधान सभा द्वारा हमारा एक प्रारूप समिति का गठन किया गया था, जिसका कार्य था संविधान का प्रारूप तैयार करना। इस समिति के आपको अध्यक्ष पता होने चाहिए, पूछे जा सकते हैं। तो इनके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और अगर हम बात करें कि ये कब निर्माण इसका पूरा हुआ था, तो वो हुआ था 26 नवंबर 1949, ठीक है। और 26 जनवरी 1950 को संविधान हमारे देश को क्या हो गया था, लागू हो गया था। लेकिन यहाँ तो पूर्णतः बनकर तैयार होने की बात की जा रही है, तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर, देखिए बताइए, अब तो मैंने आपको इतना बता दिया, क्या होगा आपके अकॉर्डिंग आंसर? सी, 26 नवंबर, ठीक है। इसको हमारा संविधान जो है पूर्णतः बनकर तैयार हो गया था और लागू कब हुआ था वो 26 जनवरी 1950 को, जिस के बाद से हमारा रिपब्लिक डे सेलिब्रेट होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, भारत के संविधान में मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं? मूल अधिकार के एक भाग के रूप में चौथे संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया, संसद द्वारा जोड़ा गया या फिर बानवे संशोधन द्वारा जोड़ा गया। मूल अधिकार, भारत के संविधान में मौलिक अधिकार किस तरह से जोड़ा गया, आपको ये बताना है। देखिए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए, अधिकार से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए टॉपिक, क्योंकि अधिकार से रिलेटेड और जो आपके दायित्व हैं इनसे रिलेटेड एग्जाम है बहुत पूछा जाता है, तो आपको पता होना चाहिए आपके ह्यूमन राइट्स, आपकी ह्यूमन ड्यूटीज, ये सब आप फंडामेंटल ड्यूटीज भी बोलते हैं इनको, फंडामेंटल राइट भी बोलते हैं, बहुत पूछे जाते हैं। देखिए मौलिक अधिकार जो है संविधान के प्रारंभ से ही इसका अंग था। ऐसा इसलिए क्योंकि नागरिकों के लिए ये मूलभूत अधिकार था जिसके द्वारा इनके जो व्यक्तित्व का विकास होता था और इनकी गरिमा की जो अक्षुण्ण होता था वो उसको रखा जा सके, यानी कि एक तरह से इनको बिल्कुल स्वतंत्रता पूर्वक इनको जीने का अधिकार मिले, इनको पढ़ने का अधिकार मिले, इनका शोषण ना हो, इसलिए ये सब चीज़ें इनको प्रोवाइड की गई थी, ठीक है। अब नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा यह शर्त लगाई गई कि राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांत किसी न्यायालय द्वारा लागू या विवाद योग्य नहीं होंगे? अनुच्छेद 31 में, 38 में, 37 में या फिर 39 में? बताइए। देखिए अनुच्छेद 37 के अंदर ये उल्लेखित किया गया था कि जो भी हमारे नीति निर्देशक सिद्धांत हैं उनके संदर्भ में क्रियान्वयन प्रक्रिया को बताता है, यानी कि नीति निर्देशक सिद्धांत के बारे में हमें जो ये सारी चीजें बताई जाती हैं वो किस अनुच्छेद के अंदर बताई जाती हैं, वो बताई जाती है अनुच्छेद 37 के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के संविधान के अंतर्गत नीति निर्देशक सिद्धांतों का मुख्य उद्देश्य क्या था? लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना, धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना, कार्यपालिका के मनमाने कार्य की जांच करना या फिर राज्य द्वारा विकास के नए अवसर उपलब्ध कराना। बताइए। देखिए, नीति निर्देशक सिद्धांतों की बात करें तो इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो था लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना कराना, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट आइए, सांख्य दर्शन के यहाँ पे प्रवर्तक पूछे गए हैं कि सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कौन है? कपिल, गौतम, चार्वाक या फिर जैमिनी। बताइए। देखिए राइट आंसर है इसका कपिल ए। अब इनके भी नोट कर लीजिए, गौतम न्याय के हैं, चार्वाक के हैं चार्वाक दर्शन, ठीक है, चार्वाक दर्शन। और जैमिनी हमारे किसके हैं? जैमिनी है पूर्व मीमांसा के। किसके? पूर्व मीमांसा, ठीक है। तो सांख्य दर्शन के हैं कपिल, न्याय दर्शन के हैं गौतम, चार्वाक दर्शन के हैं चार्वाक और पूर्व मीमांसा के हैं जैमिनी, ठीक है। अब नेक्स्ट है सामूहिक उपभोग का अर्थ क्या है? घरेलू खपत, वैयक्तिक खपत, स्व खपत या फिर देश के नागरिकों द्वारा की गई खपत। बताइए। क्या होगा आपके अकॉर्डिंग इसका आंसर? देखिए सामूहिक उपभोग का हम अर्थ यहाँ पर ज्ञात करें तो वो हो जाएगा हमारा घरेलू खपत से। सामूहिक खपत का मतलब होता है जो किसी समूह द्वारा की जाती है, व्यक्तिगत किसी व्यक्ति परिवार में एक समूह है उसमें निवास करते हैं लोग और उसके परिवार के जो भी सदस्य हैं उनकी निर्भरता व्यक्ति के ऊपर होती है। और सामूहिक खपत से तात्पर्य घरेलू खपत से भी हम बोल सकते हैं, जो कि अभी मैंने आपको बताया, जिसे व्यक्ति परिवार के साथ मिलकर खर्च किया जाता है, ठीक है। तो ये घरेलू खपत कहलाता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस वस्तु की मांग लोचदार है? विद्युत, औषधि, चावल, दिया सलाई की डिबिया। बताइए।
क्या होगा इसका राइट आंसर? देखिए लोचदार की बात करें तो वो हो जाएगी हमारी चावल, क्योंकि चावल हम कम मात्रा में भी खरीद सकते हैं, महँगा होगा, और अगर सस्ता होगा तो ज़्यादा मात्रा में भी खरीद सकते हैं। लेकिन विद्युत, औषधि और दिया सलाई एक ऐसी चीज़ है जिसको अगर हाई प्राइस भी होगा तब भी हम उसको ज़्यादा नहीं खरीदेंगे, और अगर लो प्राइस होगा तब भी हम उसको कम नहीं खरीदेंगे। वो जितना यूज़ होती है उतना ही हम यूज़ करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मांग लोचदार किसकी है? चावल की है, जबकि विद्युत, औषधि और दिया सलाई की डिबिया ये बेलोचदार हैं, क्योंकि इनके प्राइस में कितना भी फ्लक्चुएशन आए, जितना हम यूज़ करते हैं उतना ही हम यूज़ करेंगे, लेकिन यहाँ हम कम या ज़्यादा नहीं कर सकते। जबकि हम चावल की बात करें तो चावल यहाँ पर हम इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर बहुत महँगा हो गया तो हम ये भी हो सकता है कि हम इसको यूज़ ही करना बंद कर दें। देखिए यहाँ पर आपको कन्फ्यूज़न होगा विद्युत में और चावल में। विद्युत भी ऐसा होता है जब महँगी होती है तो हम उसको कम यूज़ करते हैं, लेकिन यहाँ पे कम यूज़ की बात नहीं है, यहाँ एकदम इसकी बात है कि हम उसको बिल्कुल ही यूज़ करना बंद कर दें। देखिए महंगाई महँगी होती है अगर बिजली, तब भी हम क्या करते हैं, यूज़ करते हैं, कम यूज़ करते हैं, लेकिन यूज़ करना बंद नहीं करते। लेकिन चावल हम यूज़ करना बंद कर सकते हैं। और अगर सस्ती होती है तब भी हम जो बिजली है या विद्युत है वो ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकते, जितनी यूज़ होती है उतनी ही यूज़ करेंगे, लेकिन चावल हम ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए यहाँ पर चावल इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नकदी रिजर्व अनुपात और खुली बाजार क्रिया निम्नलिखित में से किसके उपकरण हैं? राजकोषीय नीति, मौद्रिक नीति, बजटीय नीति या फिर व्यापार नीति, बताइए। देखिए नकदी रिजर्व अनुपात मैं इसको इंग्लिश में बता देती हूँ, कैश रिजर्व रेशियो हो गया, खुली बाजार हो गया, ओपन मार्केट, ये सब हमारे किससे रिलेटेड होते हैं? तो ये होते हैं हमारे मौद्रिक नीति, यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी से रिलेटेड होते हैं। ये उसी के ही एक तरह से हम टूल बोल सकते हैं, इनके टूल हैं। इनका प्रयोग कौन करता है? इनका यूज जो करता है वो है हमारा सेंट्रल बैंक, यानी कि आरबीआई, ठीक है। निम्नलिखित में से क्या वैकल्पिक मुद्रा एक उदाहरण है? करेंसी नोट, सिक्के, चेक या बॉन्ड, बताइए इसमें से क्या हमारी वैकल्पिक मुद्रा का उदाहरण है, बताइए। आपको पता होगा वैकल्पिक मुद्रा क्या होती है। देखिए हमारी मुद्रा को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक होता है हमारा कानूनी निविदा और दूसरा होता है हमारा वैकल्पिक मुद्रा। कानूनी निविदा वो होता है जो कानून द्वारा स्वीकृत है, यानी कि वो हमें लेने ही है। वैकल्पिक मुद्रा वो होती है जिसके लिए हम लीगली बाउंड नहीं हैं, अगर हम चाहें तो वो हम उसको स्वीकार करेंगे यानी एक्सेप्ट करेंगे, और अगर हम नहीं चाहते कि उसमें हम पेमेंट लें तो हम उसको ज़रूरी नहीं है कि हम उसको एज अ अपनी मर्जी के खिलाफ उसको एक्सेप्ट करें, ठीक है। तो वैकल्पिक मुद्रा है। अब देखिए यहाँ पर करेंसी दे रखा है, सिक्के दे रखे हैं, बॉन्ड दे रखे हैं, चेक दे रखे हैं। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, चेक। चेक हमारा वैकल्पिक मुद्रा है, जरूरी नहीं है कि हम चेक में एक्सेप्ट करें, लेकिन करेंसी नोट, सिक्के यहाँ पर एक्सेप्ट करना जरूरी होता है। सिक्के के लिए भी एक लिमिट है, उस लिमिट तक आपको एक्सेप्ट करना ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट है गोल्डन हैंडशेक स्कीम का संबंध है विदेशी कंपनियों को बुलाने से, लोक उद्यमों में निजी निवेश से, संयुक्त उद्यमों की स्थापना से या फिर स्वैच्छिक सेना निवृत्ति से, बताइए। देखिए जो गोल्डन हैंडशेक है, पहले ये जान लीजिए, ये हमारी इसका स्टार्टिंग हुई थी 1960 के टाइम में ब्रिटेन में हुआ था। इसका एक काम था इस योजना में कि जो भी स्वैच्छिक सेवानिवृत्त हुए हैं उनके विकास से संबंधित था, यानी कि उनके डेवलपमेंट से। तो यहाँ पे ऑप्शन डी स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति से जो भी लोग थे उनको यहाँ पर उनके डेवलपमेंट के लिए बात की गई थी इसके अंदर। तो यहाँ पे ऑप्शन डी राइट है। अब देखिए ये क्वेश्चन कितना अलग है 2017 में जो पूछा गया है, ठीक है। तो कुछ आप थोड़े जो भी आपके जो जनरल अवेयरनेस है उस पर भी ध्यान दीजिए। निम्नलिखित में से किन पंचवर्षीय, अब देखिए पंचवर्षीय योजना पूछा है, पंचवर्षीय योजना जरूर पढ़िएगा, इनका टाइम पीरियड और इस इनका ऑब्जेक्ट क्या था, कौन सी पंचवर्षीय योजना किस पर फोकस करके बनाई गई थी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। पंचवर्षीय योजना में वास्तविक विकास दर लक्षित विकास दर से कम थी, यानी कि हमें इसमें बताना है कि कौन सी पंचवर्षीय योजना थी जिसमें वास्तविक विकास दर उनके लक्ष्य की जो विकास दर उन्होंने यानी कि जो भी उन्होंने टारगेट रखा था उससे कम थी। आठवीं पंचवर्षीय योजना, चौथी, पांचवी पंचवर्षीय या फिर सातवीं पंचवर्षीय योजना, बताइए। देखिए यहाँ पे कम की बात की गई है तो यहाँ पे जो ऑप्शन होगा बी वो राइट आंसर हो जाए, चौथी पंचवर्षीय योजना, क्योंकि इसमें लक्ष्य रखा गया था 5.7 का और इन्होंने अचीव कितना किया था, मात्र 3.3%, जो कि बहुत कम है। वहीं अगर देखिए यहाँ पर हम बात करें पांचवी पंचवर्षीय योजना, सातवीं पंचवर्षीय योजना, तो देखिए पांचवी पंचवर्षीय योजना का क्या था, 4.4 था, जबकि 4.8 इन्होंने अचीव किया। सातवीं पंचवर्षीय योजना की बात करें तो 5 यहाँ ने यहाँ पर इन्होंने टारगेट किया था, लेकिन 6 अचीव किया और यहाँ पर नेक्स्ट जो है सातवीं, उसकी बात करें तो सातवीं को भी इन्होंने टारगेट किया था 5.6 और अचीव किया था 6.8। ठीक है, तो यहाँ पर सब इन्होंने ज़्यादा अचीव किया, लेकिन फोर्थ में क्या था अचीव, इन्होंने टारगेट रखा था 5.7% का, लेकिन अचीव किया सिर्फ 3.3%, इसलिए कम जो था वो था हमारा चौथी पंचवर्षीय योजना का। ठीक है, इन जो भी मैंने वैल्यूज आपको बताई थी नोट कर लीजिए अपनी नोटबुक में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्या मात्रात्मक साख नियंत्रण की एक विधि नहीं है? बैंक दर, नगद प्रारक्षित अनुपात, वैधानिक तरलता अनुपात या फिर बचत खातों पर ब्याज दर में बढ़ोतरी। बताइए। देखिए यहाँ पे मात्रात्मक साख की एक कौन सी विधि नहीं है, तो वो है यहाँ पर, आप खुद बता दीजिए, नहीं तो फिर मैं आपको बताती हूँ। जल्दी आप आंसर करिए। देखिए यहाँ पर विधि की बात की गई है, जो भी मॉनेटरी हमारी साख होती है उस, उसको नियंत्रण करने की, यानी कि जो मॉनेटरी एस्पेक्ट हैं उनको हम किस तरह से कंट्रोल करें, तो वो बैंक दर से कंट्रोल किया जा सकता है, नगद प्रारक्षित करके, वैधानिक तरलता के साथ। लेकिन बचत पर हम ब्याज दर में बढ़ोतरी करते हैं तो इससे वो कंट्रोल नहीं होगा, इससे क्या होगा बल्कि और बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर विधि नहीं है कौन सी, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर है, बचत खातों पर ब्याज दर में बढ़ोतरी। ठीक है, तो होप यहाँ पे ये भी क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ है। नेक्स्ट आते हैं, तरलता अधिमान क्या होता है? ऑप्शंस हैं परिसंपत्तियों को नकदी में रखने की इच्छा, बंध पत्रों और प्रतिभूतियों को रखने की इच्छा, बैंक जमा रखने की इच्छा या फिर संपत्ति रखने की इच्छा। बताइए तरलता अधिमान क्या होता है? बहुत ही सिंपल है ये भी, जल्दी से आंसर करिए। देखिए तरलता अधिमान का मतलब होता है कि आपने पढ़ा होगा कुछ लिक्विडिटी बैंक के अंदर रखी जाती है, तो वो होता है बैंक जमा रखने की इच्छा, यानी कि बैंक में कुछ जमा करने की इच्छा को हम तरलता अधिमान कहते हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रति सेकंड एक खरब गणना करने की क्षमता से युक्त परम टेन थाउजेंड कंप्यूटर का निर्माण किसने किया था? देखिए इतना घुमा फिरा के दे दिया, सीधे सीधे ये है कि परम टेन थाउजेंड किसने बनाया, एसर, आईबीएम, सीडैक या फिर इंटेल। बताइए।
देखिए 28 मार्च 1998 को सी-डैक के वैज्ञानिकों ने एक खरब की गणना करने की क्षमता वाले एक कंप्यूटर का निर्माण किया था, जिसको परम टेन थाउजेंड कहते हैं। और इसका विकास का जो मुख्य श्रेय जाता है, इन, आप इनके निदेशक पढ़ लीजिए, उस समय उनके निदेशक कौन थे, तो वो थे डॉक्टर विजय पी भास्कर, उनको जाता है पूरा श्रेय। और किसने किया निर्माण, तो वो किया था सी-डैक ने। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट आइए, अब यहाँ पर आपको बताना है डीटीपी को विस्तार करें, यानी कि विस्तार करें का मतलब है इनकी फुल फॉर्म बतानी है। तो बताइए डीटीपी की फुल फॉर्म क्या है? Desktop publishing, Delhi top publishing, desktop publishing या फिर डेवलपमेंट ऑफ पब्लिशिंग। बताइए। आपने बहुत बार ये सुना होगा डीटीपी। देखिए इसका जो राइट आंसर है या इसकी जो फुल फॉर्म है वो है डेस्कटॉप पब्लिशिंग। तो ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है गुट निरपेक्षता से तात्पर्य है अपनी नीति को चुनना, शक्ति पुंजों से तटस्थता, विश्व में शांति एवं एकता लाना या फिर तृतीय विश्व की शक्ति होना। बताइए गुट निरपेक्षता का क्या कार्य है या क्या मतलब है। देखिए गुट निरपेक्षता की बात करें तो इसका तात्पर्य है जो भी शक्ति पुंज हैं उनमें तटस्थ लाना, यानी दो देशों के बीच में जो भी शक्ति पुंज हैं उनमें उन अलग रहने की नीति का एक उदाहरण है गुट निरपेक्ष आंदोलन। और इसके पहले सम्मेलन की बात करें तो इसका जो पहला सम्मेलन हुआ था वो हुआ था हमारा बेलग्रेड में। ठीक है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हर बार पूछा जाता है, भारत राष्ट्र संघ का सदस्य कब बना? 1945, 47, 50 या 54 में? बताइए। देखिए इसका राइट आंसर है 1945। भारत जो है राष्ट्र संघ के संस्थापक सदस्य देशों से था और भारत वर्ष 1945 में इसका संघ इसका राष्ट्र संघ बना था। और इसके दो साल बाद, जबकि इसके दो साल बाद 1947 में भारत आजाद हुआ था। यानी कि आप ऐसे याद रखिए अपनी आजादी से दो साल पहले इसका सदस्य बन चुका था। ठीक है, और इस या फिर ऐसे ये भी याद कर सकते हैं कि ये 45 में हुआ था और इसके दो साल बाद हमारा देश आजाद हो गया था। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा के अनुसार किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है? 1 सितंबर, 14 सितंबर, 21 सितंबर या फिर 30 सितंबर। याद रखिएगा यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस पूछा गया है।
देखिए शांति दिवस का पहले यहाँ पे मीनिंग समझ लीजिए। तो शांति दिवस का मतलब यहाँ पर ये है कि बिना किसी लड़ाई के शांति को बढ़ावा देना। ऐसा नहीं है कि आप शांति चाहते हो लेकिन आप लड़ रहे हो, ठीक है, बिना लड़ाई के शांति को बना बढ़ाना है यहाँ पर। और यानी कि किसी भी हिंसा से बचाव को बढ़ावा देता है, किसी प्रकार की हिंसा नहीं होनी है और जो युद्ध विराम तोड़ने की स्थिति से उत्पन्न होती है, ठीक है। तो यहाँ पर एक तरह से ये है कि शांति हमें रखनी है बिना किसी लड़ाई के, और इसको मनाया जाता है 21 सितंबर को। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्य उद्देश्य क्या है? विश्व व्यापार के लिए सद्भावनापूर्ण बाजार बनाना, विश्व व्यापार को बढ़ावा, विश्व व्यापार की मात्रा में वृद्धि करना और प्रतिबंधों की समाप्ति, या फिर विश्व व्यापार के लिए आ, केंद्र स्थापित करना। बताइए। देखिए विश्व व्यापार संगठन का मुख्य उद्देश्य यही है कि जो भी विश्व व्यापार हो रहा है उसको बढ़ावा देना और जो, जो भी इनमें रिस्ट्रिक्शंस यानी प्रतिबंध लगे हुए हैं उनको समाप्त करना, यानी कि उनको पूरी तरह से स्वतंत्रता देना कि कोई भी देश किसी भी देश से व्यापार कर सकता है, उनमें कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं हो। वो रिस्ट्रिक्शन किसी भी बेस पर हो सकती है, कोटा के बेसिस पर हो सकती है और जो आपको कस्टम ड्यूटीज होती हैं उसके बेसिस पर हो सकती है, कि उनको हटाना और ज़्यादा से ज़्यादा उनके बीच बहुत हम यहाँ पर बात करें तो हेल्दी कंपटीशन हो, हेल्दी उनके साथ डीलिंग हो, ये सारी चीज़ें बताना ये विश्व व्यापार संगठन का मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। तो ऑप्शन सी राइट है। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार खेल क्षेत्र में प्रशिक्षण के लिए दिया जाता है? साहित्य अकादमी पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार और दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। बताइए खेल क्षेत्र से संबंधित प्रशिक्षण के लिए, प्रशिक्षण से संबंधित पुरस्कार किसको दिया जाता है? देखिए प्रशिक्षण के लिए दिया जा रहा है तो प्रशिक्षण कौन देता है? टीचर यानी कि गुरु। तो ये दिया जाता है द्रोणाचार्य पुरस्कार और इसके अंदर राज धनराशि भी है, वो है 3 लाख और द्रोणाचार्य की कांस्य की मूर्ति ये दी जाती है, यानी 3 लाख रुपए और द्रोणाचार्य जी की कांस्य की मूर्ति दी जाती है। और ये किसको दिया जाता है? जो भी गुरु टीचर है उसको दिया जाता है। और अगर किसी भी खेल में उसके शिष्य को या फिर जिसने जिसने खेला है उसको अगर पुरस्कार देने की बात आती है तो वहाँ पे सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है अर्जुन पुरस्कार, ठीक है। यानी कि शिष्य को दिया जाएगा तो अर्जुन पुरस्कार और गुरु को दिया जाएगा तो द्रोणाचार्य, और ये दोनों ही खेल के क्षेत्र में सबसे सर्वोच्च हम बात कर सकते हैं या सबसे बड़े पुरस्कार हैं, ठीक है। नेक्स्ट है।
अर्थशास्त्र का नोबेल किसके द्वारा दिया जाना आरंभ हुआ? यानी अर्थशास्त्र का जो नोबेल पुरस्कार है वो किसको दिया गया? अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा, स्वीडिश सेंट्रल नोबेल कमेटी या फिर विश्व बैंक, किसके द्वारा ये पुरस्कार देने की शुरुआत की गई, बताइए। देखिए अगर हम यहाँ पर अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार की बात करें तो ये प्रारंभ किया गया था 1930 में, वो सॉरी वो जो हमारा सेंट्रल बैंक था, स्वीडन सेंट्रल बैंक, उसके द्वारा उसकी 300वीं वर्षगांठ मनाई गई थी 1966 में, ठीक है। तब से ये शुरू हुआ था, उसके बाद से ये हर वर्ष नोबेल पुरस्कार अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया जाता है। तो ये स्टार्ट किया था स्वीडिश सेंट्रल बैंक ने, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट देखिए, मूर्ति देवी साहित्य पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय या भारत सरकार के द्वारा, साहित्य अकादमी, भारतीय ज्ञानपीठ ट्रस्ट या फिर भारतीय विद्या भवन, किसके द्वारा दिया जाएगा बताइए। देखिए, मूर्ति देवी साहित्य पुरस्कार एक वार्षिक पुरस्कार होता है और ये ज्ञानपीठ संगठन के द्वारा दिया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब ये ज्ञानपीठ के द्वारा किस क्षेत्र में दिया जाता है तो ये भी नोट कर लीजिए, भारतीय दर्शन और संस्कृति में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट है, संयुक्ता पाणिग्रही का संबंध किस नृत्य से था? भरतनाट्यम, कथक, मणिपुरी या फिर ओडिसी, बताइए। देखिए, यहाँ पर संयुक्ता पाणिग्रही की बात करें तो ये एक ओडिसी नर्तकी थी और इनको 1975 में पद्मश्री से सम्मानित भी किया गया था। इनको वर्ष 1976 का संगीत नाटक नाटक अकादमी पुरस्कार भी दिया गया था। तो ये भी पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो आप नोट कर लीजिए। और ये क्या थी? एक ओडिसी नृत्य थी। तो ऑप्शन डी यहाँ पे ओडिसी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के विश्व के सात प्रमुख सागरों को पार करने वाली प्रथम महिला कौन थी? चांदनी, बूला चौधरी, मृदुला राजीव या फिर प्रिया संभाग, बताइए। देखिए, जो सात प्रमुख सागर जो थे उसको पार करने वाली पहली महिला की बात करें तो वो थी यहाँ पे बूला चौधरी। इन्होंने ये पूर्व राष्ट्रीय तैराकी विजेता महिला भी थी। ये पहली ऐसी महिला थी जिन्होंने विश्व के सात सागर को पार कर किया था। इन्होंने इंग्लिश चैनल दो बार वर्ष 1989 में और 1999 में पार किया था, ठीक है। इंग्लिश चैनल दो बार, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे बूला चौधरी राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, फ्री थ्रो का संबंध किससे है? वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, बैडमिंटन या क्रिकेट? आपने खेला होगा ये गेम फ्री थ्रो, बताइए किससे संबंधित है? देखिए फ्री थ्रो की बात करें तो ये हमारा बास्केटबॉल से संबंधित होता है, ठीक है। फ्री थ्रो हो गया, एक प्रतिबंध क्षेत्र होता है जिस कोर्ट में फ्री थ्रो और कॉल शॉट पॉइंट एक इस तरह के माध्यम होते हैं, मतलब एक खेलने की तरीका होता है। इसमें अपील विरोधी टीम के द्वारा की जाती है अगर फ्री थ्रो खेलते हैं तो, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, स्पेल ऑन द टाइगर पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? जिम कार्वन, वाल्मीकि थापर, सैयद माउंटेगोमरी या फिर अतुल सेठी। देखिए स्पेल ऑन द टाइगर की बात करें तो ये पुस्तक लिखी थी सैयद माउंटगोमरी ने। उगते हुए सूर्य का देश किसे कहा जाता है? म्यांमार, जापान, भारत या नॉर्वे? बताइए क्या होगा आंसर। आंसर देखिए यहाँ पर हो जाएगा बी, जापान। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन के द्वारा मताधिकार की आयु को 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया? पचपनवा संशोधन अधिनियम, इनमें से कोई नहीं, इकसठवां संशोधन अधिनियम या फिर छप्पनवा संशोधन अधिनियम। यहाँ पे वोटिंग एज की बात की जा रही है, पहले वोटिंग एज 21 थी, फिर 18 कर दी गई, वो किस संशोधन में किया गया? क्या हो जाएगा आंसर? आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे सी, इकसठवां संशोधन अधिनियम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब आपको बताना है विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है, बताइए 5 अक्टूबर, 5 दिसंबर, 5 अगस्त या फिर 5 सितंबर। नेक्स्ट है, किसके द्वारा खालसा पंथ की स्थापना की गई? गुरु तेग बहादुर, गुरु गोविंद सिंह, गुरु हरगोविंद या फिर गुरु नानक देव जी। किसके द्वारा की गई? गुरु गोविंद सिंह के द्वारा। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? महानदी, सतलुज, कृष्णा या ताप्ती? आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन बी, सतलुज नदी पर। नेक्स्ट है, सूर्य ग्रहण होता है जब, यानी कि सूर्य ग्रहण कब होता है आपको ये बताना है। सूर्य पृथ्वी और चंद्रमा के बीच आ जाता है या फिर इनमें से कोई नहीं, पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच होती है या फिर चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाता है, बताइए।
क्या हो जाएगा? देखिए डी हो जाएगा। जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में आ जाता है तो जो सूर्य का प्रकाश है वो पृथ्वी तक नहीं पहुंच पाता है, इसीलिए तब हम उसको बोलते हैं सूर्य ग्रहण। ठीक है, तो ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट है N T N C T E क्या है? National council for teachers education, इनमें से कोई नहीं, national commission for teacher education या फिर national council of teacher education. क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा national council for teacher education. ठीक है, नेक्स्ट है जैनवाद के अनुसार कितने तीर्थकर हैं? चौबीस, पच्चीस, बीस या फिर बाईस? कितने हैं तीर्थकर? वो हैं हमारे चौबीस, और सबसे अंत वाले जो हैं वो हैं हमारे महावीर स्वामी जी। ठीक है, नेक्स्ट है चूना पत्थर परिष्कृतीकरण के बाद परिवर्तित होता है किसमें? मार्बल में, क्वार्ट्जाइट में, ग्रेनाइट में या फिर स्लेट में? ए हो जाएगा मार्बल में। नेक्स्ट है एक बैंक शेड्यूल्ड बैंक कहलाता है यदि यह एक नामीकरण है जो कभी-कभी सरकारी और सहकारी बैंकों के लिए प्रयुक्त किया जाता है, इनमें से कोई नहीं, या फिर यह 1969 उसके बाद घोषित राष्ट्रीयकृत बैंकों की सूची में है, या फिर यह आरबीआई एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस की द्वितीय अनुसूची में शामिल है। बताइए शेड्यूल बैंक हम किसको बोलते हैं? देखिए शेड्यूल बैंक उन बैंकों को बोला जाता है जो कि आरबीआई एक्ट 1934 की सेकंड अनुसूची में अपने आप को लिस्ट करा लेते हैं या फिर उनके अंदर वो इंक्लूड होते हैं। ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है भारत का राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? बारह, पंद्रह, छह या नौ? 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है ये। क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा बारह। नेक्स्ट है किस क्षेत्र में बुकर पुरस्कार दिया जाता है? कथा साहित्य, साहित्यिक, साहसिक कार्य, विज्ञान या औषधि? ए हो जाएगा कथा साहित्य यानी कि फिक्शन राइटिंग के लिए। नेक्स्ट है चौथा खंबा खंबा संप्रत्यय संदर्भित करता है क्या? न्यायपालिका को, प्रेस को, विधायिका को या फिर कार्यपालिका को?
हमारा जो फोर्थ पिलर है, जिसको हम चौथा खंबा भी बोलते हैं, फोर्थ पिलर हमारा प्रेस को बताता है, ठीक है, यानी कि प्रेस की अपनी एक अभिव्यक्ति है। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। सम्राट अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य, समुद्रगुप्त या फिर चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। क्या होगा? सी हो जाएगा, समुद्रगुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोभना गुर्टू प्रवर्तक है ख्याल एंड ध्रुपद के, इनमें से कोई नहीं, ख्याल या ठुमरी। क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ठुमरी। नेक्स्ट है, सौर मंडल के किन ग्रहों को निकृष्ट ग्रहों के रूप में जाना जाता है? मंगल एवं बुध, बुध एवं शुक्र, पृथ्वी एवं मंगल या पृथ्वी एवं बुध। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, बुध एवं शुक्र। नेक्स्ट है, रेटिनॉल का सामान्य नाम क्या है? यानी रेटिनॉल तो साइंटिफिक नेम है, अब साइंटिफिक दिया है तो आपको सामान्य पूछा है। Vitamin C, vitamin D, vitamin A, vitamin B. C हो जाएगा, विटामिन ए को रेटिनॉल कहा जाता है, यानी कि उसका साइंटिफिक नेम है। नेक्स्ट है, पाक जलडमरूमध्य अलग करता है दो देशों को, पाकिस्तान और श्रीलंका, ब्रिटेन और फ्रांस, भारत और पाकिस्तान या फिर भारत और श्रीलंका। क्या हो जाएगा? भारत और श्रीलंका, ठीक है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के विशेषाधिकार निहित हैं? 350, 356, 280 या 324। डी हो जाएगा यहाँ पे 324। 356 तो हमारा इमरजेंसी से रिलेटेड है, ठीक है। नेक्स्ट है, पोंगल त्योहार मनाया जाता है तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, आसाम या केरल। क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन हो जाएगा, ये तमिलनाडु में मनाया जाता है। नेक्स्ट है, वर्ष 2014 में भारत का कौन सा राज्य 29वां राज्य बना? तेलंगाना, इनमें से कोई नहीं, उत्तराखंड या फिर छत्तीसगढ़। कौन सा बना था? 2014 में एक राज्य को, राज्य, एक यहाँ पर हम बात करें राज्य को, राज्य का दर्जा दे दिया गया था, अब हम उसको राज्य ही बोलेंगे, तो वो था हमारा तेलंगाना। ऑप्शन यहाँ पर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। जापान की संसद का नाम आपको बताना है, शोरा, मजलिस, डाइट, नेसेट।
क्या हो जाएगा? डाइट। डाइट कहा जाता है जापान की संसद को। नेक्स्ट है, ओमान की राजधानी कहाँ है? रियाद, रामला, अबू धाबी या फिर मस्कट। क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा मस्कट। नेक्स्ट है, बिहू का मुख्य त्योहार क्या है? असम का है, गुजरात है, उड़ीसा है या फिर पश्चिम बंगाल है? बिहू किसका है मुख्य त्योहार? असम का। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के अनुच्छेद कितने में मौलिक कर्तव्यों को बताया गया है? उनतीस, इक्यावन, बारह या पंद्रह? क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा इक्यावन ए। नेक्स्ट है, विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग क्या है? पेलेग्रा, बेरीबेरी, ऑस्टियोमैलेशिया या फिर स्कर्वी। क्या होता है विटामिन सी की कमी से? स्कर्वी, ऑप्शन सी, वो सॉरी डी। ठीक है। नेक्स्ट है, सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने हेतु संयुक्त राष्ट्र द्वारा कौन सी अवधि निर्धारित की गई? सतत मतलब यहाँ पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की गई है। आंसर करिए, क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन हो जाएगा 2016 से लेके 2030 तक। नेक्स्ट है, कैलाश सत्यार्थी किससे संबंधित है? निर्मल भारत अभियान से, बचपन बचाओ आंदोलन से, नर्मदा बचाओ आंदोलन से या चिपको आंदोलन से? क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा बचपन बचाओ आंदोलन। नेक्स्ट है, किसने सन 2016 में भारत का अंतिम पृथक रेल बजट पेश किया था? अरुण जेटली, सुरेश प्रभु, पीयूष गोयल या फिर मनोज सिन्हा? कौन हो जाएगा? बी हो जाएगा सुरेश प्रभु। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्रपति बनने से पूर्व श्री रामनाथ कोविंद जी डैश के राज्यपाल थे। कहाँ के? बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश? क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा बिहार के। नेक्स्ट है, फ्रांसीसी क्रांति का सही नारा क्या था? स्वतंत्रता, अधिकार, कर्तव्य, समता, समानता, भ्रातृत्व, स्वतंत्रता, समानता, भ्रातृत्व या फिर स्वतंत्रता, समानता और अधिकार।
क्या होगा? देखिए, इनका जो नारा था फ्रांसीसी क्रांति के समय वो था स्वतंत्रता, दूसरा था समानता और तीसरा था भ्रातृत्व। ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस खिलाड़ी ने रियो पैरालंपिक्स 2016 में ऊंची कूद में स्वर्ण पदक जीता था? शरद कुमार, मुरलीकांत केटकर, वरुण सिंह भाटी या फिर मरियप्पन यथावेलु थंगावेलु। क्या होगा? देखिए, स्वर्ण पदक जिन्होंने जीता था वो थे Mariyappan Thangavelu. Option D correct है। नेक्स्ट है, न्यायमूर्ति दलवीर भंडारी चर्चा में रहे क्योंकि वह इलाहाबाद उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बने। इनमें से कोई नहीं। नेशनल जुडिशियल कमीशन के सदस्य बने या फिर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के लिए पुनर्निर्वाचित हुए। क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के लिए इनको पुनर्निर्वाचित किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, डैश को भारत में सर्वाधिक पुराना ग्रंथ माना जाता है। किसे? न्याय, रामायण, गीता या फिर ऋग्वेद। क्या हो जाएगा? डी, ऋग्वेद को सबसे पुराना माना जाता है। नेक्स्ट है, किसी प्राणी की ज्ञानेंद्रियां उसे सहायता प्रदान करती हैं। श्वसन, गतिशीलता में, तीव्र वृद्धि में, उद्दीपिक, उद्दीपक के प्रति अनुक्रिया करने में। बताइए क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, उद्दीपक के प्रति अनुक्रिया करने में। नेक्स्ट है, डैश को भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। भारत का पूछा है यहाँ पर, क्या होगा? एम एस स्वामीनाथन, क्योंकि वर्गीस कुरियन जो श्वेत क्रांति है उसके हैं। ठीक है, तो एम एस स्वामीनाथन इंडिया के रेफरेंस में है। और अगर यहाँ पर पूछा जाता है हरित क्रांति के जनक कौन है वर्ल्ड लेवल पर, तो हम क्या कहते हैं? नॉर्मन बरलॉग। ठीक है, जस्टिन ट्रूडो जिन्होंने फरवरी 2018 में भारत की यात्रा की, वो कहाँ के प्रधानमंत्री हैं? मतलब थे उस समय की करंट अफेयर होगी। कनाडा के, स्पेन के, इटली के या फिर फ्रांस के? कहाँ के थे? कनाडा के। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा नाटक विलियम शेक्सपियर द्वारा लिखा हुआ नहीं है? Julius Caesar, Hamlet, Arms and the Man, As You Like It. बताइए।
कौन सा हो जाएगा? C arms and the man. Julius Caesar आपने पढ़ा होगा, बहुत ही फेमस और बहुत ही अच्छा इनका नाटक है। हैमलेट भी आपने पढ़ा होगा, एज यू लाइक इट, ये सब पॉपुलर नाम दिए हैं इन्होंने, तो आप इजीली बता सकते थे। ठीक है, नेक्स्ट है राष्ट्रीय प्रतिरक्षा संस्थान स्थित है कहाँ पर? चेन्नई में, मुंबई में, नई दिल्ली में या फिर बेंगलुरु में? क्या हो जाएगा? सी, नई दिल्ली में। नेक्स्ट है 2020 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन किस देश में किया जाएगा? जापान में, स्पेन में, चीन में या दक्षिण कोरिया में? क्या है? जापान में। नेक्स्ट है, अब यहाँ पर आपको बीमारी और उनके कारण बताने हैं। मलेरिया, रिंगवर्म, कोलेरा, एनीमिया, बताइए। इनके ऑप्शंस भी देख लीजिए, यही आप मैच कर लीजिए और ऑप्शंस अपने पास लिखिए क्योंकि फिर वो नीचे आपको दिखाई नहीं देगा। देखिए जल्दी क्या होगा, रिंगवर्म का क्या होगा। देखिए यहाँ पर इसका अगर हम बात करें ऑप्शंस की तो अब आप ऑप्शन भी देख लीजिए, नोट कर लीजिए, नहीं तो एक बार हो गए नोट। देखिए रिंगवर्म किससे होता है? फंजाई से, ठीक है। और मलेरिया किससे होता है? कोलेरा, एनीमिया, इन सब का देख लीजिए आंसर डायरेक्ट मैं आपको बता देती हूँ। इसका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। सॉरी ऑप्शन नंबर यहाँ पर हो जाएगा सी, सी सी होगा, क्योंकि यहाँ पर ये दे रखा है एनीमिया लोहे की कमी से होता है, ये आपको पता है। कोलेरा किससे होता है, मलेरिया किससे होगा, बैक्टीरिया से, ठीक है, तो आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट है राज्य हड़प नीति से संबंधित है, क्या है? Lord Ripon, Lord Minto, Lord Curzon या लॉर्ड डलहौजी। राज्य हड़प नीति किससे संबंधित है?
राज्य हड़प नीति है लॉर्ड डलहौजी से संबंधित। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? इजीली बता सकते हैं, input device camera, printer, keyboard या फिर माउस। कौन सा नहीं है? देखिए प्रिंटर नहीं है क्योंकि प्रिंटर आउटपुट डिवाइस है, हमें आउटपुट प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट है, हिंदी फीचर फिल्म पद्मावत किस लेखक की रचना पर आधारित है? अबुल फजल की, रसखान की, मलिक मोहम्मद जायसी या फिर अमीर खुसरो की? किसकी है? सी, मलिक मोहम्मद जायसी की। नेक्स्ट है, सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था किसने? मोहम्मद बिन कासिम ने, इल्तुतमिश ने, मोहम्मद गौरी ने या फिर महमूद गजनवी ने? किसने किया था? महमूद गजनवी ने। और कितनी बार? सत्रह बार आक्रमण किया था इन्होंने। इसने सत्रह बार आक्रमण किया था जो सोमनाथ मंदिर सोने का बना हुआ है उसको लूटने के लिए। कई बार इस लूटा भी था, लेकिन हर बार फिर उसका फिर से निर्माण कर दिया गया। ठीक है, तो उसको लूटने के लिए सत्रह बार इसने आक्रमण किया था। नेक्स्ट है, सांख्य दर्शन का प्रतिपादक किसे माना जाता है? पतंजलि को, वाल्मीकि को, कपिल को या गौतम को? क्या हो जाएगा सांख्य दर्शन? कपिल को। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध पुस्तक poverty and un British rule in India के लेखक हैं दादा भाई नौरोजी, इनमें से कोई नहीं, महात्मा गांधी या फिर गोपाल कृष्ण गोखले। ए हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध हिंदी पत्रिका सरस्वती के संपादक रहे हैं? पंडित पूर्णचंद, महावीर प्रसाद द्विवेदी, राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद या फिर बालकृष्ण भट्ट। क्या हो जाएगा सरस्वती के संपादक? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। नेक्स्ट है, मदर पुस्तक किसने लिखी है? बेन जॉनसन ने, ऑस्कर वाइल्ड ने, टी एस इलियट ने या फिर मैक्सिम गॉर्की ने? डी हो जाएगा मैक्सिम गॉर्की ने। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, वस्तु एवं सेवा यानी कि जो जीएसटी है वो भारत में कब लागू किया गया? एक जुलाई 2017, एक सितंबर 2017, एक जनवरी 2017 या फिर एक अप्रैल 2017। ये लागू हुआ था एक जुलाई 2017 से। ठीक है, तो ये थे 2018 के क्वेश्चंस। होप यहाँ पे आपको एक आइडिया लग गया होगा कि किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। देखिए 2019 में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। मातृ देवी की पूजा किस सभ्यता से संबंधित थी? आर्य सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, भूमध्य सागरीय सभ्यता या फिर उत्तर वैदिक सभ्यता? बताइए।
क्या होगा आंसर? सी हो जाएगा, सिंधु घाटी सभ्यता। नेक्स्ट है राज, राजस्थान के माउंट आबू में स्थित जो दिलवाड़ा मंदिर है, जैन मंदिर, दिलवाड़ा का जैन मंदिर किस धर्म के अनुयायियों के द्वारा निर्मित किया गया? बौद्ध गीतों द्वारा, जैनियों द्वारा, हिंदुओं द्वारा या फिर सिखों द्वारा? इजीली आप बता सकते हैं जैन मंदिर है, जैनियों द्वारा ये बनाया गया है, ठीक है। गीत गोविंद किसकी कृति है? जयदेव, कल्हण, कालिदास या फिर राजा राव? किसकी है? जयदेव की। नेक्स्ट है, शिवाजी का राज्याभिषेक कब हुआ? सोलह सौ सत्ताईस, सोलह सौ चौहत्तर, सोलह सौ अस्सी या सोलह सौ सत्तर? क्या हो जाएगा? सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट है, अकाल तख्त का निर्माणकर्ता इनमें से कौन सिख गुरु थे? गुरु रामदास, गुरु तेग बहादुर, गुरु हरगोबिंद या फिर गुरु नानक? क्या हो जाएगा? अकाल तख्त का निर्माण किया था गुरु हरगोबिंद जी ने। नेक्स्ट है, भारत में समुद्री मार्ग की खोज किसने की? Vasco da Gama, Columbus, Magellan या फिर हेनरी दी नेविगेटर? इसकी खोज की थी Vasco Vasco de Vasco da Gama ने, ठीक है। भारत में पहली अंग्रेजी व्यापारिक कंपनी कहाँ खोली गई? बंबई, सूरत, सूतानाती या फिर मद्रास? ये खोली गई थी सूरत के अंदर। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है, बेगम हजरत महल अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में किस स्थान से संबंधित रही? लखनऊ, कानपुर, बनारस या फिर इलाहाबाद? क्या हो जाएगा? ए, बेगम हजरत महल, लखनऊ से इन्होंने क्रांति की थी। बाकी जगह से जैसे कानपुर, टाट्या टोपे थे, ठीक है, यहाँ पे बनारस, इलाहाबाद, इन सबसे, इन सब पर कौन थे? यहाँ पे पुरुष थे, ठीक है। तो और कानपुर को रिवोल्यूशनरी कैपिटल भी कहा जाता है, तो याद रखिएगा, पूछा जा सकता है कि रिवोल्यूशनरी कैपिटल कौन सी थी, तो वो कानपुर थी। और इन सबसे पुरुषों ने क्रांति की थी, महिला ने की थी लखनऊ से, जो थी एक थी बेगम हजरत महल, दूसरी महिला थी हमारी रानी लक्ष्मीबाई जिन्होंने झांसी से की थी, ठीक है। नेक्स्ट है, गांधी जी के द्वारा क्रियान्वित प्रथम सत्याग्रह जो नील किसानों से संबंधित रहा, किससे जुड़ा हुआ था? चंपारण, चौरा चौरी, बारदोली या फिर साबरमती?
देखो नी, नील किसानों से संबंधित जो इनका सत्याग्रह था वो था इनका चंपारण, जो कि इनका प्रथम सत्याग्रह भी था। ठीक है, पहला इनका सत्याग्रह आंदोलन था चंपारण। नेक्स्ट है समाचार पत्र जो केसरी है उसका संपादन किसने किया? जी के गोखले, बीजी तिलक, सरदार पटेल या फिर राजा राममोहन राय। बी हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बीजी तिलक द्वारा। नेक्स्ट है दांडी डांडी यात्रा की शुरुआत महात्मा गांधी ने कहाँ से की थी? डांडी से, पोरबंदर से, अहमदाबाद या फिर साबरमती आश्रम से? क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा साबरमती आश्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे सौर मंडल का कौन सा ग्रह आकार में पृथ्वी के समान है? बुध, मंगल, शुक्र या बृहस्पति? क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा शुक्र। टुंड्रा है, टुंड्रा क्या है? पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय वन, शीत मरुस्थल या फिर गर्म मरुस्थल। क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा शीत मरुस्थल। नेक्स्ट है, वायुमंडल की सबसे निचली परत को क्या कहा जाता है? समताप मंडल, तापमंडल, क्षोभ मंडल या मध्यमंडल? सी हो जाएगा, ये कहा जाता है क्षोभ मंडल को। इन सारी परत को आप पढ़ना चाहते हैं तो ट्वेंटी डे सीरीज देखिएगा, हमने वहां पर इनको अच्छे से एक्सप्लेन किया है, तो आपको पता चल जाएगा कौन सी परत कब आती है और उन परत का क्या पर्पस है। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? दक्कन का पठार, छोटा नागपुर का पठार, लद्दाख का पठार या फिर बघेलखंड का पठार। सबसे ऊंचे पठार की बात की गई है तो वो है हमारा लद्दाख का पठार। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? कावेरी, नर्मदा, कृष्णा या गोदावरी? देखिए प्रायद्वीपीय भारत की बात करें तो वहां पे सबसे लंबी नदी है हमारी गोदावरी। नेक्स्ट है, पश्चिमी घाट के उत्तरी भाग को किस नाम से जाना जाता है? कोरोमंडल तट, मालाबार तट, कोंकण तट या फिर उत्तरी सरकार। सी हो जाएगा कोंकण तट। नेक्स्ट है, वह प्रोग्राम जो किसी व्यक्ति द्वारा पढ़ा जा सके उसे क्या कहते हैं? Program code, human code, source code या फिर सिस्टम कोड।
बी हो जाएगा यहाँ पे ह्यूमन कोड। ह्यूमन कोड को एक व्यक्ति द्वारा पढ़ा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत की निम्न कृषि उत्पादकता के लिए उत्तरदायी नहीं है? ऑप्शन वन है सहकारी कृषि, आवश्यक आदतों की उपलब्धता, भूमि के उपभोग उपयोग और उसकी अधिकारिता, या फिर कमजोरी वित्त व्यवस्था और विपणन। बताइए। देखिए कृषि उत्पादकता के लिए उत्तरदायी की बात करें तो वो है ए, सहकारी कृषि इसके लिए उत्तरदायी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह भारत के पश्चिमी तट से संबंधित है? न्हावा शेवा, मार्मागोआ, तूतीकोरिन या फिर कोची। पश्चिमी तट की बात की गई है। सी हो जाएगा टूटीकोरिन, क्योंकि ये कहाँ पर आता है? दक्षिणी तट का है, यानी कि साउदर्न मोस्ट पार्ट भी बोलते हैं, साउदर्न मोस्ट है ये हमारा टूटीकोरिन, ठीक है। नेक्स्ट है, दिल्ली में सर्दियों के समय वर्षा होती है, दक्षिण पश्चिमी मानसून, उत्तर पूर्व मानसून, संवहनीय वर्षा या फिर पश्चिमी विक्षोभ। बताइए कौन सी बारिश होती है? सर्दियों में जो बारिश होती है वो होती है पश्चिमी विक्षोभ की। नेक्स्ट है, सामूहिक उपभोग का अर्थ है क्या? घरेलू खपत, वैयक्तिक खपत, स्व खपत या फिर देश के नागरिकों द्वारा की गई खपत। क्या हो जाएगा आंसर? ए, घरेलू खपत। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय आय को और किस नाम से जानते हैं? जीएनपी माइनस साधन लागत, जीएनपी माइनस बाजार कीमत पर, जीएनपी साधन लागत पर या फिर एनएनपी बाजार कीमत पर। क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, एनएनपी साधन लागत पर। नेक्स्ट है, भारत में राज्यों के लिए राजस्व का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में से क्या है? बिक्री कर, उत्पाद शुल्क, आयकर या फिर कंपनी कर। क्या हो जाएगा? बिक्री कर, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, निम्न में से किस वर्ष भारत जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? 2019, 2020, 2021 या 2022?
कब करेगा मेजबानी? 2022 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। अब आपको बताना है इनमें से कौन सी वैकल्पिक मुद्रा का उदाहरण है? करेंसी नोट, सिक्के, चेक या बॉन्ड। वैकल्पिक मुद्रा आप इजीली बता सकते हैं, यहाँ पर चेक हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में वास्तविक विकास दर लक्षित विकास दर से कम थी? आठवीं पंचवर्षीय योजना, चौथी पंचवर्षीय योजना, पांचवी पंचवर्षीय योजना या सातवीं पंचवर्षीय योजना? क्या होगा? बी हो जाएगा, चौथी पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट है, संविधान किस तिथि को पूर्णतः बनकर तैयार हुआ? 26 जनवरी 1950, 26 दिसंबर 1947, 26 नवंबर उन्नीस सौ, यहाँ पे 1949 या फिर 30 नवंबर 1950। क्या होगा? 26 नवंबर 1969 में, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में राजनीतिक शक्ति का प्रमुख स्रोत क्या है? भारत की जनता, हमारा संविधान, संसद या संसद और राज्य की विधिकाएं। क्या हो जाएगा? ए, हमारी भारत की जनता। नेक्स्ट है, शिक्षा सबसे शब्द किससे संबंधित है? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या फिर अवशिष्ट विषय। क्या हो जाएगा? सी, समवर्ती यानी कि कॉन्करेंट लिस्ट। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सशस्त्र बलों के मौलिक अधिकार विशेष रूप से प्रतिबंधित हो सकते हैं? अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 25 या अनुच्छेद 33। देखिए मौलिक अधिकार प्रतिबंधित की यहाँ पे बात की जा रही है तो वो है हमारे यहाँ पे अनुच्छेद 33 के, ठीक है। ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है, संपत्ति का अधिकार वर्तमान परिस्थिति क्या है? वैधानिक, मानव अधिकार, मौलिक अधिकार या प्राकृतिक। देखिए पहले संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार था, अब इसको हटा दिया गया। अब बताइए अब कौन सा अधिकार बनाया गया था? क्या हो जाएगा? इसको वैधानिक अधिकार बना दिया गया। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के अंतर्गत नीति निर्देशक सिद्धांत का मुख्य उद्देश्य क्या है? लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना, धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना, कार्यपालिका के मन मनमाने कार्य की जांच करना या फिर राज्य द्वारा विकास के लिए अवसर उपलब्ध कराना।
क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति के निर्वाचन में विजयी उम्मीदवार के लिए प्राप्त करना आवश्यक है क्या? कुल मतदान का बहुमत प्राप्त हो, कुल हुए मतदान का छियासठ प्रतिशत, कुल कराए मतदान का पचास परसेंट या फिर कुल कराए गए मतदान का पचास परसेंट से अधिक और कुल मतों का बहुमत। बताइए क्या हो जाएगा? डी, जो भी उन्होंने मतदान कराए हैं उसका पचास परसेंट से अधिक होना चाहिए और कुल मतों का बहुमत। ठीक है, अब बताइए गुट निरपेक्षता से क्या तात्पर्य है? अपनी नीति को चुनना, शक्ति पुंजों से तटस्थता, विश्व में शांति एवं एकरूपता लाना या फिर तृतीय विश्व की शांति शक्ति होना। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, शक्ति पुंजों से तटस्थता। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, भारत राष्ट्र संघ का सदस्य कब बना? 1945, 1947, 1950 या उन्नीस सौ चौवन। क्या होगा? ए हो जाएगा वर्ष 1945 में। अब बताइए जो विश्व व्यापार संगठन है उसका मुख्य उद्देश्य क्या है? क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, विश्व व्यापार की मात्रा में वृद्धि करना और प्रतिबंधों की समाप्ति करना। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार खेल क्षेत्र में प्रशिक्षण के लिए लिया जाता है? प्रशिक्षण की बात की जा रही है तो बी हो जाएगा द्रोणाचार्य पुरस्कार। नेक्स्ट है, अर्थशास्त्र का नोबेल किसे दिया जाना, नोबेल किसके द्वारा दिया जाना आरंभ हुआ? Alfred Nobel, Swedish Central Bank, Nobel Committee या फिर विश्व बैंक। क्या हो जाएगा? B, Swedish Central Bank. Spell on the Tiger पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई?
सी हो जाएगा सैयद माउंटे माउंट गोमेरी। नेक्स्ट है वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो स्थित है को एक अधिकृत आव्रजन चेक पोस्ट के रूप में घोषित किया गया, बताइए कहाँ पर? क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा पोर्ट ब्लेयर, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। नेक्स्ट है शंघाई कॉरपोरेशन संगठन में कौन कौन से देश शामिल हैं, बताइए। जल्दी से पढ़िए ऑप्शंस और आंसर करिए। क्या होगा? ए होगा चीन, रूस, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान और तजाकिस्तान, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई कौन सी है? प्रकाश, खगोलीय, पारसेक या फिर इनमें से कोई नहीं। सी हो जाएगा पारसेक। नेक्स्ट है विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम, नियासिन, पायरिडॉक्सिन, साइनोकोबालामिन या राइबोफ्लेविन। क्या हो जाएगा? बी है पायरोडॉक्सिन। नेक्स्ट है गति का नियम का प्रतिपादन किसने किया था? न्यूटन, आइंस्टीन, फेरल या फिर कॉपरनिकस। ए हो जाएगा यहाँ पे आंसर न्यूटन। नेक्स्ट है डीटीपी का विस्तार, desktop publishing, Delhi publisher, desktop per second या फिर डेवलपमेंट ऑफ पब्लिक। ए हो जाएगा डेस्कटॉप पब्लिशिंग। नेक्स्ट है दवा व खाद्य पदार्थों के संरक्षण आदि में किस अम्ल का प्रयोग होता है? साइट्रिक अम्ल, बेंजोइक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल या फिर एसिटिक अम्ल। बी हो जाएगा बेंजोइक अम्ल। नेक्स्ट है मस्तिष्क किसके साथ मिलकर केंद्रीय तंत्रिका तंत्र की स्थापना करता है? तंत्रिका तंत्र, मस्तिष्क, मेरुरज्जु या फिर केंद्रीय तंत्र। क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा मेरुरज्जु। नेक्स्ट है रणवर्णांगता किस प्रकार का रोग है? संक्रामक, उपार्जित, अनुवांशिक या जन्मजात। सी हो जाएगा, ये एक अनुवांशिक रोग है। नेक्स्ट है चीनी यात्री फाहियान किस शासक के समय भारत आया था? हर्षवर्धन, महमूद गजनबी, चंद्रगुप्त द्वितीय या फिर चंद्रगुप्त प्रथम।
क्या होगा? सी हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय। ठीक है, तो ये थे हमारे 2019 का प्रैक्टिस सेट हो गए B.Ed Entrance exam के 2020 के प्रीवियस पेपर की, और जानेंगे प्रीवियस पेपर में जीके और इसके साथ ही साथ अदर सब्जेक्ट्स जो हमसे पूछे जाते हैं एंट्रेंस एग्जाम के अंदर, उसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो जरूर बताइएगा और प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, तभी आपको एक पूरा आइडिया लग पाएगा। देखिए जो जीके में क्वेश्चंस पूछे गए थे वो थे, भारत में सर्व शिक्षा अभियान कब चालू किया गया। अब ये टाइम पीरियड था, देखिए मैं पूरा, अ, हम एक तरह से प्रीवियस पेपर डिस्कस कर रहे हैं तो डायरेक्ट मैं आपको आंसर बता दूंगी, ठीक है। तो ये जो डिस्कस किया गया था, सॉरी जो, जो अभियान आया था वो आया था 2000 से 2001 के बीच, तो यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, कमांड कंट्रोल प्लस वी का प्रयोग क्यों होता है। तो आप सबको पता होगा जब हम कंट्रोल प्लस वी कमांड देते हैं तो इसका मतलब होता है पेस्टिंग से, यानी कि हमने क्लिप बोर्ड में कोई भी कॉपी या कट किए हुए आइटम को, अ, या कोई भी टेस्ट जो है उसको हम पेस्ट करने से, यानी कि वहां पर वो दूसरी तरफ डेटा कॉपी हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर पेस्ट होगा तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन जो पूछा गया था, राष्ट्रपति को राष्ट्रपति पद की शपथ कौन दिलाता है। तो देखिए रा-, जब भी राष्ट्रपति, अ, राष्ट्रपति की पद शपथ लेता है तो अनुच्छेद 60 के अंदर अगर हम 60 के अंदर अगर हम बात करें तो यहाँ पर उच्चतम न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश होता है या फिर उसकी अनुपस्थिति में जो भी वरिष्ठतम न्यायाधीश होगा वो उसको शपथ दिलाता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर है मौलिक अधिकार प्रतिस्थापित है, मौलिक अधिकार जरूर पढ़ लीजिएगा, एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। तो देखिए मौलिक अधिकार की यहाँ पर अगर हम बात करें तो जो मौलिक अधिकार हैं वो हमारे अनुच्छेद 12 से 35 तक उपलब्ध कराए गए हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर है भारत में पहले सुपर कंप्यूटर का नाम क्या था। अगेन वेरी सिंपल है, आपने बहुत बार पढ़ा होगा, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर था परम 8000। इसमें 64 सीपीयू प्रयोग किया गया था और इस जब ये स्टार्टिंग या इसका जो इनॉग्रेशन हुआ था वो हुआ था 1991 में और यह स्वदेश में सी डेक कंपनी द्वारा वर्ष 1990 में बनाया गया था और इनॉग्रेशन हुआ था यानी कि लॉन्च हुआ था 1991 में, ठीक है। तो ये परम क्या हो जाएगा, 8000, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, नेक्स्ट है लिनक्स क्या है। ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, इंडस्ट्री सिस्टम है, क्या है। तो ये जो लिनक्स है वो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ऑपरेशन, ऑप्शन ए राइट है। फिर है भारत में वर्तमान सेना प्रमुख जनरल का नाम क्या था। तो वर्तमान सेना प्रमुख जनरल की बात करें तो वो थे मनोज मुकुंद नरवाने, ठीक है। तो ऑप्शन बी राइट है। फिर है बंगाल में दोहरी शासन व्यवस्था को किसने समाप्त किया। तो ये समाप्त किया था, अ, वॉरेन हेस्टिंग्स द्वारा। तो ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए। देखिए, अ, जल्दी जल्दी इसलिए कर रही हूँ क्योंकि हम सिर्फ प्रीवियस पेपर डिस्कस कर रहे हैं, प्रैक्टिस सेट नहीं है, सिर्फ पेपर डिस्कशन होना है आपके साथ। तो ज-, अ, एक आइडिया आपको लग जाए कि 2020 में कैसा पेपर पूछा गया था, ठीक है। किस संगीतकार को मिर्ची म्यूजिक अवार्ड 2020 के music composer of the year से सम्मानित किया गया? तो यहाँ पर देखिए, अगर हम मिर्ची कंपोजर की बात करें तो ये थे प्रीतम चक्रवर्ती। तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, ए। फिर है इग्नू के डिजिटल कोश का नाम क्या है? ये मैंने, अगर आपने मेरे प्रैक्टिस सेट प्रीवियस ईयर के देखे होंगे, अगर कोई पुराना स्टूडेंट है तो ये मैंने उनको कराया था। तो जो डिजिटल कोश है इसका नाम रखा गया था ई ज्ञान। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट है। फिर है कौन सा नाम महिला क्रिकेट से संबंधित नहीं है? तो आपने महिला क्रिकेटर के बारे में आपने बहुत बार सुना होगा। तो देखिए इसमें से जो दीपिका कुमारी हैं वो नहीं है, उनका संबंध किससे है? तीरंदाजी से है। दीपिका कुमारी ने वर्ष 2006 में मैक्सिको में आयोजित वर्ल्ड चैंपियनशिप में कंपाउंड एकल प्रतियोगिता में कौन सा पदक हासिल किया था? स्वर्ण पदक। तो ये क्या है, हमारी तीरंदाजी की है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी। फिर है डोगरी भाषा भारत के किस राज्य में बोली जाती है? तो भाषा से भी क्वेश्चंस जरूर देख लीजिएगा, भाषा से, अ, आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो जो डोगरी भाषा है वो भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में, जो कि, अ, वर्तमान में केंद्र शासित प्रदेश है, इसमें बोली जाती है। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फिर है अफ्रीकी, अ, अफ्रीकी भाषा का प्रयोग मुख्य रूप से कहाँ किया जाता है? तो यहाँ पर अफ्-, अफ्रीकी भाषा की बात करें तो देखिए दक्षिणी अफ्रीका और उत्तरी अफ्रीका में मुख्य रूप से अफ्रीकी भाषा का प्रयोग किया जाता है। तो दोनों ही हैं यहाँ पर, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अ, अफ्रीकी महाद्वीप में देखिए कुछ जगह ऐसे कुछ भाषाएं और हैं, जैसे कि बुशमैन, बांटू, सामी हामी परिवार की भाषाएं बोली जाती हैं। फिर है राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना अधिनियम कब पारित हुआ? तो देखिए इस, अ, कार्यक्रम की बात करें तो ये जो कार्यक्रम था ये हमारा पारित हुआ था 2005 में, अ, जिसको नरेगा के नाम से भी जानते हैं सब लोग, और 2006 में इसको संसद में पारित किया गया था। और अगर इसका बात करें 2010 में तो नरेगा का नाम बदल के अब क्या कर दिया गया था, मनरेगा, ठीक है। तो नरे ये भी आप याद रखिएगा, जो नरेगा, अ, प-, परियोजना थी या फिर जो हमारा योजना थी उसका नाम बदला था 2010 में और फिर बाद में रखा था मनरेगा। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा, वर्ष 2005। फिर है एनसीईआरटी के वर्तमान निदेशक कौन है? तो एनसीईआरटी के वर्तमान निदेशक की बात करें तो ऋषिकेश सेनापति हैं, तो ऑप्शन सी राइट है। फिर है एडुसेट लॉन्च किया गया फरवरी, अ, 1998 में, तो बताइए कब हुआ, ऑप्शंस आपके सामने हैं।
देखिए इसकी बात करें एडुसेट की तो ये लॉन्च किया गया था हमारा सितंबर 2004 में। ये शिक्षा पर आधारित था, इसलिए इसका नाम एडुसेट रखा गया। जी सेट थ्री को श्रीहरिकोटा से प्रक्षेपित इसको किया गया था। तो ये भी हो सकता है क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो कहाँ से प्रक्षेपित किया गया था? श्रीहरिकोटा से। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट है। फिर है मानव शरीर का कौन सा अंग इंसुलिन पैदा करता है? तो देखिए यहाँ पर इंसुलिन की बात करें तो मानव शरीर का जो मुख्य अंग है वो हमारा अग्नाशय से इंसुलिन पैदा करता है। फिर है भारतीय संविधान द्वारा कितनी भाषा को मान्यता प्रदान की गई? तो यहाँ पे भारतीय यहाँ पर संविधान की बात करें तो यहाँ पर आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाएं हैं, उनको यहाँ पे शामिल किया गया। अब ये बाईस भाषा कौन है? तो देखिए असमिया है, बंगाली है, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मैतई, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु और उर्दू हैं। तो ये है टोटल। तो कितनी भाषाएं हैं? बाईस। मूल रूप से टोटल कितनी है? मूल रूप से चौदह है और वैसे बाईस है। फिर है प्रथम भारतीय महिला ओलंपिक पदक विजेता कौन रहे? तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो कर्णम मल्लेश्वरी भारत की पहली भारोत्तोलक हैं। वे ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी। तो देखिए यहाँ पर ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ट्रॉफी से भी जरूर कर लीजिएगा, मैंने आपको ट्रॉफी से रिलेटेड क्वेश्चंस करा रखे हैं। ट्वेंटी डेज सीरीज जरूर देख लीजिएगा, ट्वेंटी डेज सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? टेबल टेनिस, फुटबॉल, क्रिकेट या फिर हॉकी? तो यहाँ पे देवधर ट्रॉफी की बात करें तो भारत की एक घरेलू क्रिकेट प्रतियोगिता है। देवधर ट्रॉफी भारतीय घरेलू क्रिकेट में पचास ओवर नॉट आउट लिस्ट में दी जाती है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, क्रिकेट के लिए। फिर है कौन सा रक्त समूह सार्वभौमिक दाता है? सार्वभौमिक दाता का मतलब वो होता है जो सबको दे सके, ठीक है। तो कौन है? ओ पॉजिटिव, जो सबको दे सकता है। और जो जबकि ए बी प्लस प्लस जो होता है, जिसको बोलते हैं ए बी प्लस, वो यूनिवर्सल ब्लड रिसीवर होता है, यानी कि ये ए बी जो होता है वो किसी से भी ले सकता है, ए से ले सकता है, बी से ले सकता है, ए बी से ले ही सकता है और ओ से भी ले सकता है, ठीक है। फिर है प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? अगेन इंपॉर्टेंट है और बहुत ही सिंपल है। जो प्रकाश वर्ष जो होता है वो एल वाई द्वारा चिन्हित किया जाता है। देखिए ऐसे एल वाई द्वारा चिन्हित किया जाता है, या लंबाई यानी दूरी की एक मापन इकाई है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है a Hindu view of life के लेखक कौन है? तो देखिए आ हिंदू व्यू लाइफ जो पुस्तक थी इसके लेखक थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन और सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने भारत के पहले उपराष्ट्रपति तथा दूसरे राष्ट्रपति थे। तो ये भी याद रख लीजिए कौन थे, तो पहले उपराष्ट्रपति तथा दूसरे राष्ट्रपति। सी यहाँ पे करेक्ट है। फिर है एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक कौन है? Gunnar Myrdal, Jonathan Grierson, Mark Thand या फिर जॉन ग्रेसन। तो इसमें से एशियन ड्रामा है इसके लेखक थे गुनार मिंडाल, तो ऑप्शन ए करेक्ट है। ठीक है, एगमार्क अगेन ये हमारा पढ़ाया हुआ आया था। एगमार्क का अर्थ क्या है? तो ये आप सबको पता है, एगमार्क एक प्रमाणन चिन्ह है जो भारत में जो भी कृषि खाद्य उत्पाद या पदार्थ है उस पर लगाया जाता है। ये ये बताता है कि हमारा जो उत्पाद है वो कितना खरा है, यानी कि उसमें कितनी शुद्धता है, ये ये बताता है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? खाद्य पदार्थों का प्रमाणन चिन्ह। ठीक है, फिर है भारत के किस राज्य की तटीय रेखा सबसे लंबी है? तो हमें बताना है तटीय रेखा। तो भारत के जो गुजरात राज्य की जो तटीय रेखा है वो सबसे लंबी है। अब ये नोट कर लीजिए, इसका टाइम, ये सॉरी इसकी कितनी लंबी है, तो बारह सौ चौदह दशमलव सात इतने किलोमीटर लंबी है ये समुद्री रेखा। कुल मुख्य भूमि के तट का लगभग तेईस परसेंट भाग आप मान सकते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी। नेक्स्ट है पौंडीचेरी एक कॉलोनी थी, कौन सी? ब्रिटिश, फ्रांसीसी, डच या पुर्तगाली। तो यहाँ पर पौंडीचेरी की बात करें तो एक फ्रांसीसी कॉलोनी थी, तो ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट है सूरत में चरमपंथी और नरमपंथी के बीच कांग्रेस में विभाजन कब हुआ था? तो यहाँ पर चरमपंथी और नरमपंथी की बात करें तो इसका विभाजन हुआ था 1907 में, तो ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट है भारत की राजधानी कलकत्ता से नई दिल्ली कब स्थानांतरित की गई? तो स्थानांतरित की बात करें तो ये स्थानांतरित की गई थी 1912 में। ठीक है, 1912 में जो अंग्रेज शासक थे ये उन्होंने ये महसूस किया कि देश का शासन जो है बेहतर तरीके से चलाने के लिए कलकत्ता की जगह यदि दिल्ली को राजधानी बनाया जाए तो वो बेहतर होगा, तो वहां पे उन्होंने इसको हस्तांतरित कर दिया था 1912 में, तो ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट है भारत में सर्वोच्च न्यायालय के लिए न्यायाधीश को ग्रीन जज कहा गया। किसको, किस न्यायाधीश को कहा गया था ग्रीन जज? ये कहा गया था भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कुलदीप सिंह को, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? सी। ठीक है, अब ये क्यों कहा गया था? देखिए जो सुप्रीम कोर्ट के कार्यकाल में बहुत से पर्यावरणीय मुद्दों पर इन्होंने से संबंधित पीएल का निस्तारण किया था, इस कारण इन्हें ग्रीन जज कहा जाता है, यानी पर्यावरण से संबंधित इन्होंने कार्य किया था। फिर है भारतीय संविधान की कब अपने को कब अपनाया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं बहुत बार करा चुकी हूँ आपको।
तो भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में अपनाया गया था, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है my country my life, again very important पुस्तक है, बहुत पूछी जाती है। माई कंट्री my life जो है इस पुस्तक के लेखक कौन है? Lal Krishna Advani ji, option A correct है। नेक्स्ट है भारत में कौन पहली महिला पुलिस महानिदेशक बनी? तो जो कंचन चौधरी हैं वो भारत में पहली महिला पुलिस महानिदेशक बनी थी। ये उत्तराखंड राज्य में वर्ष 2007 में पुलिस निदेशक बनी थी, महानिदेशक बनी थी। तो क्या हो जाएगा? कंचन चौधरी, ऑप्शन ए। फिर है भारत में पिन कोड क्षेत्रों में विभाजित है, कितने क्षेत्रों में विभाजित है? तो भारत में नौ पिन कोड क्षेत्रों में विभाजित हैं। पोस्टल इंडेक्स नंबर या पिन कोड भारतीय डाक का प्रयोग किया जाने वाला छह अंकों का कोड है और इसकी शुरुआत आप लिख लीजिए तो 15 अगस्त 1972 को इसकी शुरुआत हुई थी। तो कितने अंकों का है ये? नौ अंकों का। तो ऑप्शन क्या है? डी। नेक्स्ट है रेड क्रॉस की स्थापना किसने की? डेनिस डॉल्टन ने, हेनरी ड्यूरेट ने, जेम्स कैलमैन ने या फिर जेम्स मिचनर ने? तो रेड क्रॉस की यहाँ पर बात करें तो ये स्थापना की गई थी हेनरी ड्यूरेट के द्वारा अठारह में, ठीक है। क्या है? हेनरी ड्यूरेट, ऑप्शन बी, अठारह सौ तिरसठ। नेक्स्ट है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? ओजोन परत क्षरण, पर्यावरण प्रदूषण, कार्बन उत्सर्जन या फिर इनमें से कोई नहीं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये 2020 में पूछा गया था, तो 2020 में इससे रिलेटेड बहुत सारी न्यूज आई थी, इसलिए क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट था, हमने कराया भी था। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है वो ओजोन क्षरण को रोकने के लिए बनाया गया था, ठीक है। तो ऑप्शन क्या है? ए। नेक्स्ट है सिस्मोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? अगेन ये भी इंपॉर्टेंट है, ये हमने बहुत बार करा रखा है। सिस्मोलॉजी इंजीनियरिंग का ही एक शाखा है, इसके अंतर्गत जो पृथ्वी की प्लेटों में हलचल होती है या हम ये बोल सकते हैं भूकंप को नापने का होता है, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट है लोकसभा की पहली महिला स्पीकर कौन थी? तो देखिए यहाँ पे लोकसभा की पहली महिला स्पीकर की बात करें तो वो थी मीरा कुमार। इन्होंने पंद्रहवीं लोकसभा में बिहार के सासाराम लोकसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया था, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। फिर है टोबा टेक सिंह के लेखक कौन है? ऑप्शंस देखिए यहाँ पर, जो टोबा टेक सिंह है इसके लेखक थे सआदत हसन मिंटो, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी। फिर है ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा नियुक्त गुमास्ता क्या था? अब देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी में जो नियुक्त हुआ था गुमास्ता एक प्रतिनिधि था जो कि बुनकरों पर निगरानी रखने, माल इकट्ठा करने तथा कपड़ों की गुणवत्ता जांचने के लिए एक वेतनभोगी कर्मचारी था। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? Option C.
नेक्स्ट है करंट अफेयर से रिलेटेड था ये क्वेश्चन। नरेंद्र मोदी की पहली बार प्रधानमंत्री पद के लिए शपथ की तिथि क्या थी? तो देखिए तिथि की बात करें तो ये सबको ही याद होगी, ये था 26 मई 2014 को इन्होंने शपथ ली थी। और इससे पूर्व ये कौन थे? ये गुजरात के मुख्यमंत्री थे। नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री के रूप में दूसरी बार जो शपथ ली वो भी आप नोट कर लीजिए, 30 मई 2019। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा? 26 मई 2014। पहली बार पूछा है ना, दूसरी बार लिख लीजिए 30 मई 2019। ठीक है, फिर है वर्ष 1918 में महात्मा गांधी का सत्याग्रह किसके समर्थन में था? अब जो 1918 का जो इनका समर्थन था वो गुजरात के खेड़ा जिले से था और ये किसानों की फसल नष्ट हो जाने के कारण उन्होंने किया था, जिससे कि वो जो लगान है उसमें इनको छूट मिल जाए। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? किसानों, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है बजट 2019 से 20 के अनुसार भारत में दुग्ध उत्पादन को दोगुना करने का लक्ष्य वर्ष कौन सा है? तो यहाँ पर बात करें तो दोगुना करने का जो लक्ष्य रखा गया है वो है 2025, तो ऑप्शन सी करेक्ट है। फिर है शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि क्या है? अग्नाशय, यकृत, आमाशय या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पर बात करें शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि की तो वो है हमारी यहाँ पर सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत, तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट है। और इसका वजन लिख लीजिए 1.5 से 2 किलोग्राम के बीच होता है, यानी 1.5 से 2 किलोग्राम। ठीक है, नेक्स्ट है फिरोज शाह कोटला मैदान का नया नाम क्या है? तो यहाँ पर बात करें फिरोज शाह कोटला जो कि दिल्ली में है, इसका नाम बदलकर 2019 में पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली स्टेडियम कर दिया गया है। तो क्या किया गया? Arun Jaitley stadium, option A. Next है आंध्र प्रदेश में मकर संक्रांति किस नाम से जानी जाती है? तो आंध्र प्रदेश की बात करें तो वहाँ पर जो मकर संक्रांति है वहाँ पर हम इसको पोंगल या फिर संक्रांति के नाम से इसको जानते हैं, तो ऑप्शन ए करेक्ट है। फिर है ऑस्ट्रेलिया ओपन एकल खिताब 2020 किसने जीता था? तो यहाँ पर एकल खिताब की बात करें तो ये जीता था नोवाक जोकोविच ने, ऑप्शन बी करेक्ट है। फिर है भारत का पहला परमाणु रिएक्टर लक्ष्मी, इंदिरा, अप्सरा, गंगोत्री। तो पहला परमाणु रिएक्टर की बात करें तो ये था हमारा अप्सरा, 4 अगस्त 1956 को प्रवेश किया था परमाणु युग में इसने। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? Option C. नेक्स्ट है सौर ऊर्जा का स्रोत है नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन, सूर्य का संकुचन, सूर्य का प्रकाश। तो सौर ऊर्जा के स्रोत की बात करें तो देखिए यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा नाभिकीय संलयन, तो ऑप्शन ए करेक्ट है।
फिर है भारत के किस राज्य में सभी घरों में छत पर बारिश के पानी का संग्रहण अनिवार्य कर दिया गया है? तो ये जो अनिवार्य किया गया है वो करा गया है भारत के तमिलनाडु राज्य में, ठीक है। ये पहला ऐसा राज्य बना है जहाँ पर पूरे राज्य में हर घर की छत पर वर्षा जल संग्रहण करना आवश्यक कर दिया गया है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा करेक्ट है, ठीक है।
तो ये थे हमारे क्वेश्चंस। होप यहाँ पे आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हुए होंगे। किसी भी तरह का डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा। और वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के शेयर कीजिए। किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं और भी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।